हेलो दोस्तों, मैं अभिषेक कुमार, आपका साइंस टीचर, स्वागत करता हूं आपका हमारे Career Time Coaching बरेली के ऑनलाइन पोर्टल पर। दोस्तों, लास्ट लेक्चर में, लेक्चर वन में हम लोगों ने डिस्कस किया था आपका टॉपिक न्यूट्रिशन, और उस न्यूट्रिशन के टॉपिक में मैंने आपके साथ में डिस्कस किया था इसका सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो आपका कार्बोहाइड्रेट। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि न्यूट्रिशन की अगर बात की जाए, पोषण की, तो पोषण का मतलब क्या होता है? पोषण का मतलब होता है कि जो भी हम लोग भोजन ग्रहण करते हैं उस भोजन से उन सभी चीजों को एब्जॉर्ब कर लेना जो हमारी बॉडी में डाइजेस्ट नहीं होती हैं। यानी कि ऐसे कह सकते हैं कि जितना भी हमारी बॉडी में अनडाइजेस्टेड मटेरियल होता है, अपचित भोजन जो होता है हमारी बॉडी में, उस अपचित भोजन को एब्जॉर्ब कर लेना, अवशोषित करने की जो प्रक्रिया होती है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, आपका न्यूट्रिशन यानी कि पोषण कहते हैं। यानी कि उससे जब एनर्जी डेरिवेट करते हैं तो उसको हम कहते हैं पोषण। तो मैंने आपको बताया था कि जो पोषण हमारा चैप्टर है इसमें बहुत सारे आप टॉपिक्स पढ़ेंगे, जैसे कार्बोहाइड्रेट हो गया, फैट्स हो गया, प्रोटीन्स हो गई, विटामिन्स हो गए, मिनरल्स हो गए, रफेज हो गया, वाटर हो गया। इन सभी चीज़ों को डिस्कस करेंगे हम लोग कौन से चैप्टर में, आपके न्यूट्रिशन पोषण में। तो उसका जो फर्स्ट पार्ट था वो मैं आपको डिस्कस कर चुका हूं कार्बोहाइड्रेट, और आज का टॉपिक हम यहां से स्टार्ट करेंगे जो हमारा सेकंड पार्ट है इसका फैट्स। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों, लास्ट तक देखिएगा वीडियो को। फैट्स यहां से पढ़ने के बाद में ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं बचेगा आपका जो आप एग्जाम में छोड़ कर आए। सारे के सारे क्वेश्चन हम लोग कवर करते हैं फैट से रिलेटेड। चलिए स्टार्ट करते हैं। यदि फैट्स की बात की जाए तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये जानते हैं कि सर जो फैट्स है इसके सोर्सेज क्या-क्या होते हैं, यानी कि स्रोत क्या है हमारे वसा के। और यदि वसा के स्रोत की बात की जाए, सोर्सेज की बात की जाए, तो हमारे दिमाग में तुरंत आ जाता है, क्योंकि जैसे भी हम लोग कहते हैं कि ज़्यादा तेल और चिकनाई नहीं खानी चाहिए। और तेल चिकनाई क्यों नहीं खानी चाहिए बच्चों? उसका कारण यह है जो तेल और चिकनाई होती है हमारी बॉडी में डिपॉजिट होकर बहुत सारी दिक्कतों का कारण बनती है। और इनडायरेक्टली हम ऐसे जानते भी हैं कि जितने भी आपके तेल और घी होते हैं उनमें सबसे ज़्यादा क्या होता है, भरपूर मात्रा में आपका फैट्स यानी कि वसा होता है। तो मैं कह सकता हूं जो सोर्सेज है हमारे मेनली बेसिकली वो फैट्स के सोर्सेज हैं आपका सबसे पहले तो ऑयल यानी कि तेल, और तेल के साथ साथ मैं कह सकता हूं आपका घी। ये दोनों चीजें हमारी क्या होती हैं आपकी फैट्स के सोर्स होते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो फैट के सोर्सेज आपको पता चल गए। अब बात यह आती है कि सर जो फैट्स है ना, इस फैट से फायदा क्या है? आपने कहा सर न्यूट्रिशन हमें लेना है तो न्यूट्रिशन के लिए कार्बोहाइड्रेट इंपॉर्टेंट है, अब कार्बोहाइड्रेट इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि वो आपको एनर्जी देता है। तो जिस प्रकार से कार्बोहाइड्रेट बच्चों एनर्जी देता है, उसी प्रकार से मैं आपको बता दूं कि फैट्स भी हमें क्या देते हैं, एनर्जी देते हैं। तो क्वेश्चन हमसे ये नहीं पूछा जाएगा एनर्जी देता है या नहीं देता है, हमसे पूछा जाता है कि फैट जो है वो आपको कितनी एनर्जी देता है। तो बच्चों याद रखिएगा, यदि मैं फैट्स की बात करूं तो फैट से जो आपको एनर्जी यानी कि जो ऊर्जा मिलती है वो कितनी मिलती है, लिखते हैं यहां पर हम लोग। फैट से जो आपको एनर्जी मिलेगी, ऊर्जा जो मिलेगी आपको, वो है 9.8 किलो कैलोरी पर ग्राम। यानी कि बच्चों यदि हम एक ग्राम फैट खाते हैं तो उस एक ग्राम फैट से आपको एनर्जी मिलती है वो कितनी मिलती है, 9.8 किलो कैलोरी पर ग्राम। तो यहां से हमें दो चीजें प-, प-, पता चलती हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल कि जो फैट के सोर्सेज हैं वो क्या है, ऑयल और घी है। सेकंड, फैट्स आपको जो एनर्जी देता है कितनी देता है, 9.8 किलो कैलोरी पर ग्राम देता है। अब इसके बाद जो हम डिस्कस करेंगे बच्चों, वो डिस्कस करेंगे हम लोग क्या, इसके टाइप्स। तो देखते हैं टाइप्स क्या होते हैं इसके। देखिए यदि मैं आपको बताऊं तो मैंने फैट्स को बेसिकली क्लासिफाइड किया है दो पार्ट्स में। बहुत ही इजी टॉपिक है बच्चों, ध्यान से सुनते रहिएगा सारी चीजों को, एक बार में सारी चीजें क्लियर होती चली जाएंगी। देखिएगा मैंने जो फैट्स को क्लासिफाइड किया है, मैंने दो पार्ट्स में क्लासिफाइड किया है। जैसा कि आप जानते हो, पहला टाइप जो है फैट्स का उसको हम कह सकते हैं सैचुरेटेड, यानी कि एक टाइप होता है फैट का जिसको हम कहते हैं सैचुरेटेड फैट, और बच्चों हिंदी में इसको हम लोग कहते हैं संतृप्त वसा। ठीक है, इसको हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं, संतृप्त वसा कहते हैं। और वहीं पर दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो जो दूसरा पार्ट है इसका टाइप जो है हमारा वो कहलाता है आपका अनसैचुरेटेड फैट। और अनसैचुरेटेड फैट को आप सभी जानते हैं, इसको हम लोग कहते हैं असंतृप्त वसा। तो सर बताइए इन दोनों चीजों में डिफरेंस क्या होता है, सैचुरेटेड क्या होता है, अनसैचुरेटेड क्या होता है? बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, बहुत ही छोटी सी बात को लेकर चलना है। छोटे क्लासेस में हम लोगों ने टेंथ क्लास में सभी ने पढ़ा है, क्या पढ़ा है वो देखिए। छोटे क्लासेस में हम लोगों ने एक चीज पढ़ी थी, आपका चैप्टर सभी ने पढ़ा होगा साइंस में, एक चैप्टर था आपका कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स। मैं कह सकता हूं कार्बन और उसके यौगिक। तो क्लास टेंथ में हम सभी ने पढ़ा था एक चैप्टर जिसका नाम है carbon and its compounds, carbon और उसके यौगिक। और जब कार्बन की बात आती है ना तो हमारे दिमाग में एकदम से आता है कि सर जो कार्बन होता है ना वो एकदम से अलग हटके एलिमेंट होता है। कारण क्या है? कारण ये होता है कि सर जो कार्बन होता है वो होता है आपका टेट्रावेलेंट। ध्यान से सारी बातों को समझते हुए चलिएगा, क्वेश्चन यहां से भी आता है कि ऐसा कौन सा एलिमेंट है जो हमारा टेट्रावेलेंट होगा। इसके अलावा भी होते हैं, लेकिन एक इंपॉर्टेंट है आपका एलिमेंट जो कार्बन है वो हमारा कैसा होता है, टेट्रावेलेंट। और टेट्रावेलेंट का यहां पर मतलब क्या होता है कि जो हमारा कार्बन है उसकी वैलेंसी कितनी होती है, चार। और चार वैलेंसी होने के कारण जो हमारा कार्बन होता है ना, वो अपने चारों तरफ से चीजों को जोड़ने की क्षमता रखता है। कैसे? आपने देखा ये कार्बन है, इसकी वैलेंसी जब चार होगी तो इससे चारों तरफ से चीजें जुड़ सकती हैं। और जब चारों तरफ से सारी की सारी चीजें जुड़ सकती हैं तो देखते हैं सर किस तरीके से जुड़ती हैं, तो हमारा किस तरीके से सैचुरेटेड अनसैचुरेटेड निकल कर आता है। मैं आपसे कहता हूं कि जब हम लोगों ने carbon and its compounds chapter पढ़ा था क्लास टेंथ में, तो आपने देखा था कार्बन कार्बन के बीच में एक बार सिंगल बॉन्ड होता था, वहीं पर कार्बन कार्बन के बीच में एक बार डबल बॉन्ड भी होता था, और एक बार कार्बन कार्बन के बीच में कितने बॉन्ड होते थे आपके, तीन बॉन्ड। अब मैं फिलहाल तो अभी आपको फैट्स पढ़ा रहा था, वहां पर मैं डिस्कस कर रहा था कि फैट्स दो टाइप्स के होते हैं, सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड। लेकिन एक मिनट इस टॉपिक को छोड़कर बच्चों कंसंट्रेट बस यहीं पर करिएगा कि जो हमारा कार्बन है वो इस तरीके से लिंक होता है। एक बार कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है, एक बार कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, और एक बार कितने बॉन्ड है आपके, तीन बॉन्ड। तो मुझे सिर्फ यहां पर इतना बताना, इन तीनों में से कौन सा सैचुरेटेड है? हाँ सुनील तुम बताओ, इन तीनों में से कौन सा सैचुरेटेड है? फर्स्ट वाला, हाँ ये वाला क्या है आपका, सैचुरेटेड, वेरी गुड। आपने कहा जैसा कि सुनील ने बताया, फर्स्ट वाला क्या है, सैचुरेटेड है, और बाकी के दोनों, हाँ अनसैचुरेटेड, और बाकी के दोनों बताया इन्होंने, बाकी के दोनों बताए हैं इन्होंने अनसैचुरेटेड है। तो बच्चों यहां से देखिए, आप भी समझ लीजिए, जब कार्बन के कार्बन के बीच में केवल कितने बॉन्ड होते हैं, सिंगल बॉन्ड, तो वो सैचुरेटेड संतृप्त कहलाता है। और वहीं पर जब डबल या ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट होता है तो वो हमारा कहलाता है अनसैचुरेटेड। कहने का मतलब यहां पर मेरा क्या है, समझिएगा बहुत ध्यान से। आप देख रहे हो कि जहां पर तीन बॉन्ड हैं उसको हम तोड़कर कितने बॉन्ड में तोड़ सकते हैं, डबल बॉन्ड में। जो डबल बॉन्ड वाला है उसको हम तोड़ सकते हैं किसमें, सिंगल बॉन्ड में। लेकिन क्या सिंगल बॉन्ड को तोड़ सकते हो? अब ऐसा तो है नहीं कि सर इसको एक काम करिए तोड़कर आधा कर दीजिए, अब आधा नहीं कर सकते, ठीक है। तो आपने देखा कि ये वाले बॉन्ड को हम नहीं तोड़ सकते क्योंकि ये ऑलरेडी कैसा है, सिंगल है। लेकिन वहीं पर जो डबल बॉन्ड था उसको तोड़कर हमने सिंगल में कन्वर्ट कर दिया, और जो ट्रिपल था उसको तोड़कर हमने किसमें कन्वर्ट कर दिया, डबल में। तो ऐसे भी कह सकते हैं जिन कंपाउंड्स को या जिन बॉन्ड्स को हम तोड़ सकते हैं वो हमारे अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स कहलाते हैं, और जहां पर हम बॉन्ड को ब्रेक नहीं कर सकते, तोड़ नहीं सकते, वो कंपाउंड्स हमारे क्या कहलाते हैं, सैचुरेटेड। तो बस यहीं से चीजों को लेकर चलिएगा। अब आपके दिमाग में एक बात आ रही होगी कि सर वो तो कार्बन है, तो वहाँ समझ में आ रहा है कि सर सिंगल बॉन्ड है तो टूटेगा सैचुरेटेड, नहीं टूटेगा तो सैचुरेटेड है, और टूट जाएगा तो डबल और ट्रिपल बॉन्ड अनसैचुरेटेड है। लेकिन सर हम तो यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं फैट्स को, क्या फैट्स में भी कार्बन होता है? तो हाँ, फैट्स में कार्बन होता है। बच्चों क्वेश्चन कभी-कभी ऐसे भी आ जाता है कि बताओ इनमें से किसमें आपका कौन-कौन से कंपाउंड्स होते हैं, कौन-कौन से एलिमेंट होते हैं। तो बच्चों बहुत ही छोटी सी बात है, ध्यान रखिएगा। मैं आपसे कहता हूं जितने भी आपके कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, जितने भी हमारे फैट्स होते हैं, और फैट्स के साथ-साथ जो हमारी प्रोटीन्स होती हैं, ध्यान रखिएगा बच्चों, ये तीनों की तीनों चीजों के जो इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स होते हैं वो इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स कौन-कौन से होते हैं इनमें? सबसे पहला आपका कार्बन, दूसरा आपका हाइड्रोजन और तीसरा आपका ऑक्सीजन। ध्यान रखिएगा जो कार्बोहाइड्रेट है, फैट है, प्रोटीन है, इनके जो मेन कंपोनेंट, मेन एलिमेंट आपके प्रेजेंट होते हैं इनमें कौन-कौन से होते हैं? पहला कार्बन है, दूसरा हाइड्रोजन है, तीसरा ऑक्सीजन। एक एग्जांपल के जरिए इसको हम लोग चेक भी कर सकते हैं। यहां पर मैं एक फार्मूला लिख रहा हूं, C six S twelve O six. बताइए बच्चों किसका फार्मूला है ये? हाँ दिनकर तुम बताओ किसका फार्मूला है ये? ग्लूकोज का, है ना। तो ग्लूकोज का फार्मूला हम जानते हैं कि ग्लूकोज हमारा क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है। अब आप देख सकते हो कि जैसा मैंने आपको बताया था कि कार्बो में, फैट में, प्रोटीन में, तीनों चीजों में जो बेसिक एलिमेंट होता है वो कौन सा होता है? कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। तो आप चेक कर सकते हो जो ग्लूकोज यानी कि जो कार्बोहाइड्रेट है हमारा, उसमें कार्बन भी है, हाइड्रोजन भी है और ऑक्सीजन भी है। तो ध्यान रखना है यहां से कि जो कार्बोफैटोप्रोटीन्स होते हैं उनमें बेसिक एलिमेंट हमारा कौन कौन सा होता है? कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। इन तीनों से मिलकर बनता है हमारा कौन? कार्बोफैटोप्रोटीन। और प्रोटीन में एक एडिशनल एलिमेंट जो सबसे मेन होता है, ध्यान रखिएगा, वो कौन सा होता है? नाइट्रोजन। प्रोटीन में सबसे इंपॉर्टेंट जो एलिमेंट होता है कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन के अलावा अगर बात की जाए तो बेसिक एलिमेंट जो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो कौन सा होता है? नाइट्रोजन। तो मैं सीधे सीधे अब आपके फैट्स के टाइप्स पर आता हूं। इतनी बातें बताने के बाद में आपने देखा फैट्स के दो टाइप हैं, सैचुरेटेड, अनसैचुरेटेड। तो मैं यहां से लिंक करके कह सकता हूं कि जब फैट्स में सिंगल बॉन्ड प्रेजेंट होगा तो वो फैट्स हमारा कहलाएगा सैचुरेटेड, और जिन फैट्स में, जिन बसा में डबल और ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट होगा वो हमारा कहलाएगा अनसैचुरेटेड। अब सर कैसे पता चलेगा कि उसमें सिंगल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड है? मान लीजिए मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया, सरसों का तेल लिया। अब सरसों के तेल में तो सर बॉन्ड दिखता ही नहीं है, दिखता है क्या? नहीं। तो हम जानते हैं कि सर जो मैं बता रहा हूं आपको सिंगल और डबल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड, ये केमिकल कंपोजिशन है। अगर फिजिकली हम देखेंगे तो फिजिकली आपको ना तो सिंगल बॉन्ड दिखेगा, ना डबल बॉन्ड दिखेगा, ना ही कौन सा बॉन्ड दिखेगा, ट्रिपल बॉन्ड। तो ये केमिकल कंपोजिशन है। अब केमिकली तो सर ऐसा होता है, लेकिन हम केमिकली नहीं देखेंगे, हम कैसे देखेंगे? फिजिकली। हमें तो ऊपर से देखकर बताना है। तो फिजिकली मैं कैसे बताऊंगा कौन सा आपका सैचुरेटेड है, कौन सा अनसैचुरेटेड है? तो उसके लिए एक बहुत ही आसान तरीका है बच्चों। देखिए मैं आपसे कहता हूं कि जितने भी आपके एनिमल फैट होते हैं, एनिमल Fat को हम कह सकते हैं जंतु बसा। देखिए बहुत ही आसान तरीका है कैसे आप क्लासीफाइड करेंगे कौन सा सैचुरेटेड कौन सा अनसैचुरेटेड। मैं कहता हूं जितने भी आपके एनिमल Fat जंतु बसा होते हैं वो सारे के सारे सैचुरेटेड होते हैं। और जिस प्रकार से एनिमल Fat आपके सैचुरेटेड होते हैं, वैसे ही मैं आपसे कहता हूं हमारे जितने भी प्लांट Fat होते हैं, प्लांट Fat को हम कह सकते हैं पादप बसा। तो जितने भी आपके पादप बसा होते हैं वो सारे के सारे अनसैचुरेटेड असंतृप्त होते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर मुझे बताइएगा, मैंने कहा देसी घी, हम सभी जानते हैं कि जो देसी घी है हमारा वो कहां से प्राप्त होता है, एनिमल से या प्लांट से? तो जाहिर सी बात है एनिमल से। तो देसी घी आपको मिलता है एनिमल से, यानी कि हमारा एनिमल Fat है। और जब एनिमल Fat है तो देसी घी हमारा कैसा हो जाएगा, सैचुरेटेड। उसके अलावा आप सभी ने पढ़ा होगा एक मछली होती है जिसका नाम होता है कॉड, और बहुत सुना होगा जो कॉड का लिवर ऑयल होता है। हम सभी ने सुना है एक ऑयल होता है जिसको हम कहते हैं कॉड लिवर ऑयल, यानी कि कॉड मछली के यकृत का तेल, कॉड मछली के यकृत का तेल। तो जो कॉड का लिवर ऑयल होता है, मतलब कॉड मछली के यकृत का तेल जो होता है, तो वो कहां से प्राप्त हो रहा है आपको, मछली से, और मछली मतलब एनिमल से, यानी कि कॉड का जो लिवर ऑयल है वो भी हमारा कैसा है, जंतु बसा। और जब जंतु बसा है तो हमारा कैसा होगा बच्चों, सैचुरेटेड या अनसैचुरेटेड? तो एग्जैक्टली सैचुरेटेड होगा। कैसा होगा, सैचुरेटेड होगा। इसके अलावा भी देख लेते हैं, मैंने कहा सुअर की चर्बी के बारे में अगर बात की जाए तो जो सुअर की चर्बी होती है उसमें भी क्या होता है, Fat होता है। और सुअर की चर्बी में जब आपका Fat होता है यानी कि जंतु बसा एनिमल Fat है, और एनिमल Fat है तो कैसा होगा आपका, सैचुरेटेड। तो ध्यान रखिएगा जितने भी एनिमल Fat होते हैं आपके जंतु बसा, चाहे वो देसी घी हो, चाहे कॉड का लिवर ऑयल हो, चाहे सुअर की चर्बी हो, ठीक है, ये सारे के सारे हमारे कैसे होते हैं, सैचुरेटेड होते हैं। और वहीं पर अगर मैं प्लांट Fat के कुछ एग्जांपल्स की बात करूं तो प्लांट Fat के बहुत ही आसान एग्जांपल है, आप सभी जानते हो, डेली आप इस्तेमाल करते हो। कौन कौन से देखो, सबसे पहला मस्टर्ड ऑयल, मस्टर्ड ऑयल यानी कि हमारा सरसों तेल। तो जो सरसों का तेल है बच्चों कहां से प्राप्त होता है, प्लांट से, और प्लांट से प्राप्त हो रहा है तो कैसा है, अनसैचुरेटेड है। मस्टर्ड ऑयल के बाद में अगर मैं बात करूं सोयाबीन ऑयल, तो सोयाबीन ऑयल यानी कि सोयाबीन का जो तेल होता है वो भी आपको प्राप्त हो रहा है कहां से, प्लांट से, और प्लांट से प्राप्त हो रहा है तो कैसा है, अनसैचुरेटेड है। सोयाबीन के अलावा किसी को भी कंसीडर कर लें, चाहे मैं लिखूं आलमंड ऑयल यानी कि बादाम का तेल, चाहे मैं यहां पर लिखूं सनफ्लावर ऑयल यानी कि सूरजमुखी का तेल, ठीक है, सूरजमुखी का तेल, या मैं किसी और प्लांट Fat को क्या करूँ, कंसीडर करूँ। तो जितने भी आपके प्लांट Fat होंगे, वैसे बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं हमारे, मैं सीधे सीधे कहता हूँ जितने भी आपके प्लांट Fat पादप वसा होंगे वो सारे के सारे कैसे होंगे बच्चों, अनसैचुरेटेड होंगे। अब देखिए ये तो बहुत ही आसान तरीका है इन सब चीजों को क्लासीफाइड करने का, पढ़ने का, लेकिन जो क्वेश्चन पूछा जाता है ना आपका, वो क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी करके पूछता है, और ट्रिक कुछ नहीं होती है उसमें। क्या होता है, वो इन सब चीजों को थोड़ा सा घुमा देता है क्वेश्चंस को, और जब क्वेश्चन को घुमा देता है तो आप लोग थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हो, तो बस वो कंफ्यूज ही नहीं होना है। मैं आपको बताऊँ यहां से जो क्वेश्चन पूछा जाता है, क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, बहुत ही आसान तरीके से। देखिए क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है। आपसे क्वेश्चन देगा कि बताओ इनमें से कौन सा सैचुरेटेड है। बच्चों एक काम करो, इसका फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो, मैं थोड़ा सा रफ करके फिर आगे बताता हूं। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, बताता हूं यहां से क्वेश्चन कैसे आता है। देखो बहुत ही आसान तरीके से, देखिए क्वेश्चन कैसे आता है। यहां से, यहीं से पूछेगा सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड से क्वेश्चन कैसे पूछेगा। <clears throat> आपसे कहेगा बताओ इसमें से कौन सा सैचुरेटेड Fat है। क्या कहेगा, बताओ इसमें से कौन सा सैचुरेटेड Fat है, संतृप्त वसा है। अब जैसे ही वो कहेगा इसमें से कौन सा संतृप्त वसा है, आपके दिमाग में तुरंत क्लिक करेगा। सर ने बताया था कि सैचुरेटेड Fat जो होते हैं वो हमारे कौन से होते हैं, एनिमल Fat. और आप खोजने लगोगे किसका, एनिमल Fat का एग्जाम्पल, ठीक है। और यहां क्या एग्जाम्पल आपको दे रखे हैं, सुनिए, यहां क्या क्वेश्चन आपको दे रखे हैं। नंबर वन आपको दे रखा है ऑलिव ऑयल, यानी कि जैतून का तेल, ठीक है बच्चों। ऑलिव ऑयल के बाद में मान लेते हैं यहां दे रखा है आपको डेजी ऑयल, डेजी ऑयल यानी कि आपका अरंडी तेल, और डेजी ऑयल अरंडी के तेल के साथ साथ तीसरा ऑप्शन आपको दे रखा है यहां पर कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल हम लोग जानते हैं क्या कहते हैं इसको, नारियल तेल। और बच्चों चौथा ऑप्शन आपको दे रखा है यहां पर मान लीजिए मस्टर्ड ऑयल। अब आपके दिमाग में तुरंत क्वेश्चन क्या आएगा, आपके दिमाग में तुरंत क्वेश्चन ये आएगा, सर ने ये बताया था कि सैचुरेटेड Fat जो होते हैं वो हमारे कौन से होते हैं, एनिमल Fat होते हैं। तो देखो फटाफट कि इसमें से कौन सा एनिमल Fat है, चेक करते हैं।
आपने देखा चारों ऑप्शंस को और उसमें आपको एक ऑप्शन मिला मस्टर्ड ऑयल। अब आपके दिमाग में आया मस्टर्ड ऑयल, अरे नहीं यार मस्टर्ड ऑयल तो सरसों का तेल है और ये तो सर ने लिखवाया भी है जो कि हमारा क्या है, प्लांट Fat है, ये तो हो ही नहीं सकता। तो आपने चार में से एक को तो पहले ही कैंसिल कर दिया। अब आपको दिमाग लगाना है सिर्फ तीन में, ऑलिव ऑयल है, डेजी ऑयल है, कोकोनट ऑयल है। तो आपने चेक करना शुरू किया, आपने देखा ऑलिव ऑयल जैतून का तेल, अरे जैतून जो होता है हमारा क्या होता है, प्लांट होता है, एनिमल होता है? तो नहीं यार जैतून एनिमल तो नहीं होता है, जैतून प्लांट होता है। तो जब प्लांट होता है तो ये भी नहीं होगा। अब हमारे पास में बचे दो ऑप्शंस। अब दो ऑप्शंस को चेक करने के लिए हमने देखा डेजी ऑयल, कोकोनट ऑयल। अरे यार कोकोनट तो देखने ही पता चल रहा है, कोकोनट नारियल बहुत सुना है हम लोगों ने कि नारियल हमारा क्या होता है, आपका प्लांट है, तो ये भी नहीं होगा। फिर हमारे पास में क्या है, डेजी ऑयल, और डेजी अरंडी ये भी हमें पता है कि भाई ये एनिमल नहीं होता है, क्या होता है, प्लांट होता है, ये भी नहीं होगा। अब चारों ऑप्शन जब गलत हो गए तो आपने क्या किया, आपने कहा भाई ये जो क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन ही गलत पूछा है, यहां पर ऐसा हो सकता है क्वेश्चन आपका गलत दे रखा हो। लेकिन जब एग्जामिनर ने आपका क्वेश्चन पेपर सेट किया है तो इतना जल्दी एक क्वेश्चन ऐसा तो हो नहीं सकता गलत हो जाए, क्योंकि बहुत बार चेक होकर क्वेश्चन आपके रखे जाते हैं। तो क्वेश्चन तो गलत नहीं है ये, अब दिमाग आपको लगाना है। अब आपने दिमाग बहुत मारा लेकिन समझ में यही आई कि बात नहीं सर, ये सारे के सारे हमारे क्या है, अनसैचुरेटेड ही हैं, इनमें से कोई सा भी सैचुरेटेड नहीं है। और जब कोई सा सैचुरेटेड नहीं है तो कुछ लोगों ने क्या करा, तुक्का लगा दिया। तुक्के से तो हमारे क्वेश्चन जरूरी नहीं हंड्रेड परसेंट सही हो जाए, कभी-कभी आपके ठीक भी हो जाते हैं, लेकिन नाइंटी परसेंट, नाइंटी फाइव परसेंट आपके गलत ही होते हैं। तो तुक्का बिल्कुल नहीं मार रहा है, समझिए ध्यान से। मैं आपसे कहता हूं कि जब भी हम लोग पढ़ते हैं, हालांकि जब साइंस पढ़ते हैं तो मेन चीज यहां पर आती है कौन, एक्सेप्शन, यानी कि अपवाद। जब भी आप विज्ञान पढ़ें अपवाद हर जगह मिलते हैं, लेकिन विज्ञान की अगर बात की जाए, साइंस की बात की जाए, तो साइंस में आपको सबसे ज्यादा अपवाद मिलते हैं, विज्ञान में आपको सबसे ज्यादा अपवाद मिलते हैं। जैसा कि आप देखते हो केमिस्ट्री की अगर मैं बात करूं तो आप देखते हो जितने भी आपके मेटल्स होते हैं, धातुएं होती हैं, वो सारों के सारे धातु के गुण होते हैं कि धातु हमारे कैसे होते हैं, आपके सॉलिड अवस्था में पाए जाते हैं, ठोस अवस्था में। लेकिन वहीं पर एक हमारी धातु है कौन, मरकरी, जो किसमें पाई जाती है आपकी लिक्विड स्टेट में, यानी कि पारा लिक्विड स्टेट में पाया जाता है, द्रव अवस्था में पाया जाता है। फिर कहा, कहा जाता है कि सर जितने भी आपके नॉन मेटल्स होते हैं ना, नॉन मेटल्स यानी कि अधातु, वो जनरली हमारी सॉफ्ट होती हैं। लेकिन वहीं पर अगर बात करूं मैं आपसे कि जो अगर हीरे की बात की जाए, यानी कि डायमंड की अगर बात की जाए, तो जो हीरा होता है ये दुनिया का सबसे कठोर पदार्थ है, जबकि हमारा क्या है, नॉन मेटल अधातु है। तो ये सारे के सारे क्या होते हैं, आपके अपवाद होते हैं। जैसे हम कहते हैं कि सर जितने भी आपके नॉन मेटल्स होते हैं, अधातु होती है, उनमें इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं होती है। लेकिन अगर वहीं पर बात की जाए किसकी, ग्रेफाइट की, जो हमारी पेंसिल की लेड में पाया जाता है। ग्रेफाइट की अगर बात की जाए तो ग्रेफाइट क्या होता है? इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है। तो ये सारे क्या होते हैं? अपवाद होते हैं। तो जिस प्रकार से आपके केमिस्ट्री में आपको वह अपवाद मिलते हैं, वही इस क्वेश्चन में आपका अपवाद है। क्या अपवाद है सुनिए, मैं कहता हूं आपसे कि यहां पर जो आंसर, राइट आंसर है, वो राइट आंसर है आपका नारियल का तेल। ठीक है, नारियल का तेल गलत नहीं है, नारियल का तेल आपका राइट आंसर है। अब राइट आंसर क्यों है वो सुनिए कि यहां पर मैं लिख रहा हूं कि जो एक्सेप्शंस होते हैं सैचुरेटेड में, अपवाद जो होते हैं वो अपवाद क्या होते हैं वो देख लीजिएगा। सबसे पहला कोकोनट ऑयल जो है आपका नारियल तेल, वो नारियल तेल आपका क्या है? अपवाद है। नारियल तेल के साथ साथ अगर बात की जाए, एक और ऑयल होता है पाम ऑयल, जिसको आप कहते हो ताड़ का तेल। तो ताड़ का तेल भी हमारा क्या है? अपवाद है। तो ध्यान रखिएगा आज के बाद कि सैचुरेटेड एनिमल वाले हैं, अनसैचुरेटेड प्लांट वाले हैं, लेकिन अपवाद क्या है कि कोकोनट और पाम ऑयल होते तो आपके प्लांट फैट है, लेकिन उसके बावजूद भी किस में रखे जाते हैं आपके सैचुरेटेड में। इसीलिए क्वेश्चन आपका गलत हो सकता था, लेकिन अगर आपको जब अपवाद के बारे में पता होगा तो ये क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। समझ में आया सभी को? चलिए, तो ये ओवरऑल हमारा था किसके बारे में, फैट्स के बारे में। फैट से रिलेटेड और भी चीजों को मैं आपके साथ में डिस्कस करूंगा। उससे पहले आप क्या कीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट, जिससे कि मैं आगे की चीजों को डिस्कस कर सकूं आपके साथ में। चलिए पुश करिएगा सर, पुश करिएगा। चलिए बच्चों, स्क्रीनशॉट ले लिया होगा सभी ने। एक बार इसको रिपीट कर लेते हैं, रिवाइज कर लेते हैं, उसके बाद आगे चलेंगे टॉपिक को लेकर। देखिए बहुत आसान है सभी चीजें। फर्स्ट ऑफ ऑल फैट्स के सोर्सेज क्या है? तो फैट के सोर्सेज है हमारे पास में ऑयल और घी, ठीक है, इंपॉर्टेंट सोर्स। उसके बाद में सर ठीक है, फैट्स अगर हम लोग सोर्सेज ले रहे हैं तो हमें पता होगा कि सर फैट से कुछ ना कुछ प्राप्त होगा। तो फैट से ऐसी कौन सी चीज प्राप्त होती है जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए? तो फैट से इंपॉर्टेंट चीज आपको प्राप्त होती है एनर्जी, जो कि हमें अपने डेली रूटीन के वर्क यानी कि एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए जरूरी होती है। एनर्जी कितनी मिलती है क्वेश्चन ये पूछा जाता है, तो ध्यान रखिएगा एनर्जी जो मिलती है आपको 9.8 किलो कैलोरी पर ग्राम। उसके बाद आगे चलते हैं तो फैट्स के जो टाइप्स हैं, यानी कि जो हमने फैट्स को डिवाइड किया है, दो टाइप्स पर डिवाइड किया है। एक हमारा क्या है, सैचुरेटेड फैट है, और दूसरा हमारे पास में क्या है, अनसैचुरेटेड, यानी कि संतृप्त है, दूसरा आपके पास में असंतृप्त है। तो मोटी मोटी बात याद रखनी है कि जो संतृप्त वसा होता है वो क्या होते हैं, सारे के सारे एनिमल फैट यानी कि जंतु वसा। तो जितने भी आपके जंतु वसा के आपको एग्जाम्पल मिलेंगे एनिमल फैट के, वो सारे संतृप्त सैचुरेटेड होंगे। लेकिन उसके साथ में मैं आपको बता दूं, इस एक्सेप्शन को, अपवाद को जरूर याद रखिएगा, क्वेश्चन यहीं से गलत होते हैं आपके अपवादों से, ठीक है, तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा।
उसके साथ साथ मैंने आपको बताया कि अनसेचुरेटेड Fat की अगर बात की जाए तो जितने भी प्लांट Fat पादप वसा हैं आपके, ये सारे अनसेचुरेटेड। और यहाँ आप देख सकते हो कोई अपवाद नहीं है, यहाँ पर सारे के सारे आपके प्लांट Fat के एग्जाम्पल लिखे हुए हैं, ठीक है, जिसका क्वेश्चन मैंने आपके साथ में यहाँ पर डिस्कस किया था कि इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। नाउ अब आगे की बात मैं आपसे करना स्टार्ट करता हूं। मैं आपसे कहता हूं कि अगर Fat की बात की जाए तो हमारे दिमाग में एकदम से आता है कि सर जो Fat होता है ना, बसा, वो हमें नुकसान देता है, क्योंकि सभी लोग कहते हैं कि तेल चिकनी वाली चीजें कम खानी चाहिए, क्योंकि तेल चिकनी वाली चीजें आपको बहुत ज्यादा क्या करती हैं, नुकसान पहुंचाती हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि अगर मैं Fat की बात करूं या कार्बोहाइड्रेट की बात करूं या किसी भी चीज की बात करूं तो बच्चों हर सिक्के के क्या होते हैं, दो पहलू होते हैं, ठीक है। एक अगर अच्छा है तो एक बुरा भी हो सकता है। जैसा कि अगर हम प्रकृति की बात करें तो प्रकृति में दिन होता है तो रात भी होती है, मतलब हर चीज का क्या होता है, अपोजिट होता है। तो यदि Fat की बात की जाए तो हम सभी ने सुना है कि Fat के क्या होते हैं, नुकसान होते हैं, यानी कि डिसएडवांटेजेस होती हैं। लेकिन नुकसान के साथ साथ कुछ फायदे भी होते हैं, क्योंकि बच्चों अगर फायदे नहीं होते तो हम कभी भी Fat नहीं खाते, है ना। तो हम जानते हैं कि सर जो Fat है उसके दोनों चीजें होती हैं, फैट्स के कुछ फायदे भी हैं यानी कि आपके एडवांटेजेस भी हैं, और एडवांटेजेस के साथ साथ कुछ डिसएडवांटेजेस यानी कि नुकसान भी हैं। तो ऐसी क्या-क्या फायदे होते हैं Fat के, क्या-क्या डिसएडवांटेजेस होती हैं Fat की, फैट्स के और कौन-कौन से टाइप्स होते हैं जहां से हमारे आपके क्वेश्चंस बनते हैं, उन सभी चीजों को चलिए डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपके साथ में डिस्कस करूंगा फैट्स की एडवांटेजेस को, एडवांटेजेस यानी कि फायदों को, और उसके बाद में डिस्कस करूंगा किसको, नुकसान को। लेकिन इन दोनों चीजों को पढ़ने से पहले मैं Fat का एक और भी इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके साथ डिस्कस करूंगा, ट्रांस Fat. क्या डिस्कस करेंगे हम लोग? ट्रांस Fat को डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं ट्रांस Fat को। चलिए स्टार्ट करते हैं ट्रांस Fat. अब बात यह आती है कि जो ट्रांस Fat एक्चुअल में है क्या, नाम से तो ये क्लियर हो रहा है कि Fat का पार्ट है, क्योंकि इसमें शब्द आ रहा है आपका Fat, तो वहां से तो क्लियर हो रहा है Fat का पार्ट है, बसा का पार्ट है, ट्रांस Fat आपका। लेकिन एक्चुअल में ट्रांस Fat होता क्या है या क्या डिफरेंस होता है आपके Fat में और ट्रांस Fat में, उसको देखते हैं। देखो ये जो शब्द है आपका ट्रांस Fat, मैं आपसे कहता हूं ये दो शब्दों से मिलकर बना है। देखो इसमें दो शब्द आ रहे हैं, एक तो ट्रांस आ रहा है, दूसरा क्या आ रहा है, Fat आ रहा है। यानी कि अगर मैं ट्रांस Fat को तोड़ लूं तो ट्रांस Fat को तोड़कर मैं कुछ ऐसा लिख सकता हूं कि जो ट्रांस Fat है वो दो शब्दों से मिलकर बना है, ट्रांस प्लस Fat, है ना। अब देखना ये जो ट्रांस Fat होता है दो शब्दों से मिलकर बना है, ट्रांस और Fat से, तो इन शब्दों के मतलब क्या होते हैं? इस शब्द के मतलब से आप पहले ही रूबरू हो चुके हैं कि फैट का मतलब होता है बसा, लेकिन समझना यह है जो ट्रांस है, ट्रांस का मतलब क्या होता है। आप लोगों ने कई बार सुना होगा ट्रांसफर। ट्रांसफर का मतलब क्या होता है आपका, किसी व्यक्ति का ट्रांसफर हो गया, वो एक जगह से दूसरी जगह चला गया। तो बच्चों यहां पर एक बहुत ही छोटी सी कॉमन सी बात आती है कि जो ट्रांसफर होगा तो जब भी व्यक्ति एक जगह को छोड़कर दूसरी जगह जाएगा तो उसकी सारी की सारी चीजों में क्या आ जाएगा, बदलाव आ जाएगा। क्या आ जाएगा, बदलाव आ जाएगा। तो मैं कह सकता हूं कि जो ट्रांस है, इस ट्रांस का जो एक्चुअल मीनिंग होता है, इसका मतलब होता है चेंज यानी के बदलाव। तो जैसा कि आप देखते हो कि ट्रांसफर, तो ट्रांसफर में क्या होता है कि अगर कोई व्यक्ति ट्रांसफर हो गया उसका, वो एक जगह से दूसरी जगह चला गया, तो उसकी बहुत सारी चीजों में क्या जाते हैं, चेंजेस आ जाते हैं। सबसे पहले तो एड्रेस में चेंज आएगा, और फिर एड्रेस के साथ साथ उसकी बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज होंगी जो आपकी चेंज हो जाएंगी। किसके कारण, ट्रांसफर के कारण। तो ट्रांस का मतलब जो होता है वो एक्चुअल में क्या होता है, चेंज आने के बदलाव। और फैट का मतलब आपको पता है कि फैट का मतलब क्या होता है, बसा। तो यानी कि ट्रांस फैट से मुझे ये बात समझ में आती है कि ट्रांस फैट एक ऐसा फैट होता है जिसमें कुछ ना क्या, कुछ ना कुछ क्या आ जाता है, बदलाव आ जाता है। अभी तक जो टॉपिक हम डिस्कस कर रहे थे वो टॉपिक आप डिस्कस कर रहे थे फैट यानी कि बसा के बारे में हम लोग पढ़ रहे थे। और अब मैं आपसे कहता हूं कि यही बसा जब बदल जाता है, यानी कि जब उसमें बदलाव आ जाता है, तो जब बसा में बदलाव आ जाता है तो उसी बदले हुए बसा को हम लोग क्या कहते हैं, ट्रांसफैट, यानी कि आपका ट्रांसफैट इसको कहा जाता है। अब देखना ये जो ट्रांसफैट आपका बनता है ये बनता कैसे, मतलब आप सर कह, कह रहे हो कि इसमें बदलाव आ गया, तो सर बदलाव क्या आ गया, तो यही पढ़ना है हम लोगों ने, बदलाव क्या आ गया। तो बदलाव क्या आया वो देखो, एक छोटे से एग्जाम्पल को लेकर आपको समझाता हूं। आप लोगों ने देखा कि आज से 10 साल पहले एक हमारे इंडिया में चाइनीज फूड आया, और जो कि आप लोगों ने बहुत ज्यादा लाइक भी किया, जिसको आप कहते हो मोमोज। तो आपने देखा कि हमारे इंडिया में 10 साल पहले तकरीबन ये इंट्रोड्यूस्ड हुआ मोमोज। और जब ये मोमोज आपके इंडिया में इंट्रोड्यूस्ड हुआ था तो ये आपका स्टीम वर्जन में आया करता था, यानी कि स्टीम मोमोज हुआ करते थे, है ना, भाप वाले, सफेद वाले जो आप खाते थे, बहुत ज्यादा पसंद है आप सभी को। तो स्टीम मोमोज आपके लॉन्च हुए स्टार्टिंग में, लेकिन पिछले कुछ वर्षों में ये मोमोज का एक रिवाइज्ड वर्जन आया, और उस रिवाइज्ड वर्जन को आप लोग कहते हो फ्राइड मोमोज। सभी को पसंद है, क्यों दिनकर पसंद है नहीं? <laughs> तो फ्राइड मोमोज हमारे 4-5 साल पहले आए। देखो पहली बात तो ये मोमोज यानी कि मैदा है, यही आपको हानिकारक है, यानी कि नुकसानदायक है। उसके साथ साथ पहले ये स्टीम हुआ करता था, लेकिन अभी और उसका जो एडवांस वर्जन आया वो कौन आपका फ्राइड मोमोज। यहीं से चीजों को समझने की कोशिश कीजिएगा। आप कई बार गए होंगे मोमोज खरीदने के लिए या स्प्रिंग रोल खरीदने के लिए, इन सब चीजों को जब आप खरीदने गए होंगे या चिली पटेटो आप खरीदने गए होंगे, तो आपने देखा कि जो ऑनर है वो क्या करता है, या जो भी आपको जिससे आप खरीदने गए हो उसके पास में एक बर्तन रहता है, उस बर्तन में क्या होता है, आपका तेल भरा होता है, है ना, ये बर्तन है उसके पास में, और उस बर्तन में आपका क्या होता है, आपका ऑयल होता है। ये मान लेते हैं हमारा क्या है, ऑयल है, तेल है। और उसके साथ साथ आप देखते हो कि इस बर्तन को लगातार किसके ऊपर रखता है, आपके बर्नर के ऊपर रखता है, गैस के ऊपर रखता है, और गैस आपकी लगातार जल रही है। ठीक है, ये क्या लग, लगा दी हम लोगों ने, आग लगा दी, अनु मलिक के जैसे। ठीक, तो आपने देखा कि जो बर्तन है ये लगातार आग में रखा रहता है, यानी कि आपका गर्म होता रहता है, और इस बर्तन के गर्म होने के कारण जो आपका तेल है वो भी लगातार क्या हो रहा है, गर्म हो रहा है। हम सभी जानते हैं कि जो हमारा ऑयल होता है इस कढ़ाई में, यानी कि इस बर्तन में, इस कढ़ाई में जो आपका तेल होता है, कोई मुझे बताएगा इस तेल का कलर क्या होता है? हाँ भाई बताओ जरा, सुधांश, इस तेल का कलर क्या होता है? अरे बताओ भाई। हाँ, इसका कलर का जो तेल होता है, आपका तेल का कलर होता है, इस तेल का कलर कैसा हो जाता है आपका, ब्लैक यानी कि काला हो जाता है, है ना। और वहीं पर अगर मैं नेचुरल कलर की बात करूं तेल के, तो सुनील बताओ भाई, नेचुरल कलर क्या होता है इसका? तो नेचुरल कलर हम सभी जानते हैं कि मस्टर्ड ऑयल हमारे पास में हम लोग यूज करते हैं जो, उसका नेचुरल कलर आपका येलो होता है, यानी कि पीला होता है। तो देखो जो नेचुरल कलर था इस तेल का वो तो पीला था, लेकिन इस कढ़ाई में बार बार गर्म होने के कारण इसका जो कलर हो गया वो कैसा हो गया, ब्लैक हो गया। हम देखते हैं कि जो भी चीज हमारे पास में होती है उसकी दो प्रॉपर्टीज होती हैं, एक तो केमिकल प्रॉपर्टी यानी कि रासायनिक, और दूसरी आपकी फिजिकल प्रॉपर्टी यानी कि भौतिक। तो आपने देखा कि जो तेल था इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी यानी कि जो भौतिक प्रॉपर्टी है, भौतिक आपका गुण है, वो क्या हो गया, बदल गया। यानी कि जो पीले रंग का हुआ करता था वो अभी कैसे रंग का हो गया आपका, काले रंग का हो गया। अब एक बात बताना बच्चों छोटी सी, यदि किसी चीज की फिजिकल प्रॉपर्टी में चेंज आया, ठीक है, तो क्या उसकी केमिकल प्रॉपर्टी में चेंज नहीं आया होगा? ऑब्वियसली आया होगा। तो फिजिकल प्रॉपर्टी बदली तो केमिकल प्रॉपर्टी बदली होगी। तो आपने देखा फिजिकल प्रॉपर्टी तो हमें दिख रही है बदलते हुए कि जो पीला रंग था वो कैसा हो गया, काला हो गया। और केमिकल प्रॉपर्टी भी यहां पर बदलती है, और केमिकल प्रॉपर्टी आपकी इतनी ज्यादा बदल जाती है इस तेल की बार बार गर्म होने के कारण। आप देखते हो इस बर्तन में तेल जो रखा है वो लगातार गर्म हो रहा है, गर्म हो रहा है, गर्म हो रहा है। अभी कोई आया तो उसको भी उसने उसी में गर्म करके दिया, दूसरा आया उसको भी उसमें उसने गर्म करके दिया मोमोज को। तो आप देख रहे हो लगातार ये तेल क्या हो रहा है आपका, गर्म हो रहा है। और जब भी किसी तेल को, मैं कहता हूं ध्यान से बच्चों सुनना, जब भी किसी तेल को या घी को हम लगातार बार बार गर्म करते रहते हैं हाई टेम्परेचर पर या हाई प्रेशर पर, जब किसी भी तेल या घी को हम लगातार हाई टेम्परेचर पर गर्म करते रहते हैं, उसको उबालते रहते हैं, बार बार गर्म करते रहते हैं, तो उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी तो चेंज होती होती है, जो कि आपको दिख भी रही है, पीले से कैसा हो गया, काला। लेकिन बच्चों फिजिकल प्रॉपर्टी के साथ साथ उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज में भी क्या आ जाता है, परिवर्तन आ जाता है। और जो केमिकल प्रॉपर्टीज में परिवर्तन आता है ना, वो हमारे लिए बहुत ज्यादा कैसा होता है बेटा, हार्मफुल, यानी कि कैसा होता है, हानिकारक होता है, बहुत ज्यादा हानिकारक होता है। तो ध्यान रखिएगा, फैट जो है ये तो हमेशा आपको क्या होगा, एडवांटेज भी करेगा, डिसएडवांटेज यानी कि दोनों फायदे भी करेगा नुकसान भी करेगा। लेकिन यदि ट्रांसफैट की बात की जाए तो ट्रांसफैट का हमेशा क्या होता है, हार्मफुल ही होता है, यानी कि हमेशा कैसा होता है हमारे लिए, हानिकारक ही होता है, कभी इसका कोई भी एडवांटेज नहीं होती है, ध्यान रखिएगा। तो देखा कि जो फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज इसकी बदली तो केमिकल प्रॉपर्टीज इतनी ज्यादा बदल जाती हैं इसकी, जिसके कारण ये बहुत ज्यादा हमारे लिए हार्मफुल यानी कि हानिकारक हो जाता है बच्चों। और इतना ज्यादा हानिकारक हो जाता है कि बहुत सारी डिसीज, बीमारियों का कारण बनता है, रोगों का कारण बनता है। और वो कौन-कौन सी डिसीज होती है मेंशन कर रहा हूं यहां पर। सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट डिसीज से होने वाली कैंसर। लोग कहते हैं यार मैं तो ना बीड़ी पीता हूं, ना सिगरेट पीता हूं, ना गुटखा खाता हूं, लेकिन फिर भी मुझे कैंसर हो गया। ठीक है, अब उनको जो कैंसर हो गया उसका कारण कौन बना, तो उसका कारण बना कौन आपका, ट्रांसफैट। ऐसा नहीं है कि बीड़ी सिगरेट वालों को ही कैंसर होता है, और लोगों को भी कैंसर होता है। उसका कारण क्या होता है कि उन लोगों को पता नहीं कि जो ट्रांसफैट है वो हमारे लिए कैसा है, हानिकारक है, और इतना ज्यादा हानिकारक है कि कैंसर का कारण बन सकता है। तो ध्यान रखिएगा, ट्रांसफैट यानी कि ऐसा फैट जिसमें बदलाव आ जाए, और बदलाव किसके कारण आता है बेसिकली, अगर एक ही तेल को हम लोग बार-बार क्या करते रहते हैं, गर्म करके इस्तेमाल करते रहते हैं, तो उसमें इतने चेंजेस आ जाते हैं जो कि हमारे लिए बहुत ज्यादा कैसे हो जाते हैं, हानिकारक। और उससे होने वाले रोग मैं यहां पर लिख रहा हूं, ध्यान रखिएगा। सबसे पहला कैंसर। कैंसर जो है वो ट्रांसफैट के कारण होता है। वैसे और भी सारे कारण होते हैं, लेकिन एक ये भी रीजन है। कैंसर के साथ साथ ब्लड प्रेशर, ब्लड प्रेशर यानी कि आपका रक्तदाब, तो जो रक्तदाब होता है या रक्तचाप जो होता है हमारा, वो किसके कारण होता है आपका, ट्रांसफैट के कारण भी होता है। और भी रीजंस होते हैं इसके, लेकिन इसके कारण भी होता है। इसके साथ साथ मैं आपसे कहता हूं हार्ट रिलेटेड डिजीज, हृदय संबंधी रोग, हृदय संबंधी रोग, तो हमारे हृदय से जो संबंधित रोग हैं वो भी किसके कारण होते हैं आपके, ट्रांसफैट के कारण। और ऐसे छोटे-छोटे और भी बहुत सारे रोग हैं, इसके अलावा जो छोटे-छोटे रोग हैं ये तो बहुत ज़्यादा बड़ी डिसीजेज होती हैं, कैंसर हो गया, ब्लड प्रेशर हो गया, हार्ट रिलेटेड डिसीज हो गई, और इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे रोग होते हैं जो हमारे किसके कारण होते हैं आपके, ट्रांसफैट के कारण। तो उसको जगह पर हम लिख देते हैं ईटीसी इत्यादि। इसके अलावा भी बहुत सारे रोग हैं जो हमारे किसके कारण होते हैं बच्चों, ट्रांसफैट के कारण। तो ट्रांसफैट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक था हमारा, किससे रिलेटेड आपका, फैट से रिलेटेड। एक बार मैं फटाफट इसको रिवाइज कराता हूं, उसके बाद में मैं डिस्कस करूंगा आपसे आगे की चीजों को। मैंने आपसे कहा कि जो फैट हम पढ़कर आए थे पीछे क्लास में, उसमें हम लोगों ने देखा था कि फैट तो पढ़ा, फैट के बाद में हमारा एक टॉपिक आता है ट्रांसफैट। और ट्रांसफैट क्या होता है ट्रांसफैट मिलकर बना है दो शब्दों से, ट्रांस प्लस फैट से। फैट का मतलब हम सभी जानते हैं बसा, ट्रांस का मतलब होता है बदलाव, यानी कि चेंज। कि फैट में जब बदलाव आ जाए, तो चेंज आ जाए, तो उसी को हम ट्रांसफैट कहते हैं। अब छोटी सी बात याद रखनी है कि बदलाव कैसे आएगा। देखो, किसी भी बच्चों, किसी भी तेल या घी को हम लोग अगर हाई टेम्परेचर पर, अत्यधिक ताप पर बार बार गर्म करते हैं, तो बार बार गर्म करने से क्या होता है, उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी और केमिकल प्रॉपर्टी, भौतिक और रासायनिक गुण बदल जाते हैं। और जब उसके भौतिक और रासायनिक गुण बदल जाते हैं तो उसके कारण बहुत सारी क्या होती है, हमको डिसीज होती है, यानी कि बहुत ज़्यादा हानिकारक वो आपके लिए बन जाता है। और जो बहुत ज़्यादा हानिकारक बनने के बाद में बहुत सारे डिसीज का कारण बनता है, वो डिसीज मैंने यहाँ पर मेंशन करी है, जैसे कि कैंसर है, ब्लड प्रेशर है, हृदय संबंधी रोग है, इसके अलावा भी बहुत सारे डिसीज का कारण बन जाता है हमारा कौन, आपका ट्रांसफैट। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा सभी को कि अगर जिस तेल को हम लोग एक बार इस्तेमाल कर लेते हैं उसको दोबारा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर एक ही तेल को बार बार इस्तेमाल करते रहते हैं बच्चों तो वो ट्रांसफैट बन जाता है, जो कि हमारे लिए हानिकारक होता है। इसलिए आप लोगों ने देखा होगा जितने भी आपके फूड मटेरियल्स आते हैं, जैसे कि अंकल चिप्स हो गया, कुरकुरे हो गए, या और भी बहुत सारी चीज़ें हम लोग इस्तेमाल करते हैं खाने पीने की, तो उसमें आप लोग देखिएगा बच्चों लास्ट में पीछे की तरफ उसमें इंग्रेडिएंट्स लिखे होते हैं। पीछे आप देखोगे लिखे होते हैं इंग्रेडिएंट्स, मतलब इसमें कौन कौन सी चीज़ें हैं। तो इंग्रेडिएंट्स में आप लोग एक चीज़ देखोगे उसमें नीचे और भी ये चीज़ लिखी होती है कि उसमें कौन क्या क्या कितनी कितनी परसेंटेज में है। तो मान लेते हैं उसमें लिखा होता है कार्बोहाइड्रेट, मान लो कि कार्बोहाइड्रेट मान लो इसमें कितना है पंद्रह परसेंट, ठीक है। साथ में फैट लिखा होता है, फैट मान लो कितना लिखा है इसमें, मान लो तीन परसेंट। साथ में यहां पर प्रोटीन लिखी हुई है मान लो, तो प्रोटीन मान लो इसमें लिखी हुई कितनी है आपकी बारह परसेंट। तो इस तरीके से बहुत सारी चीजें लिखी होती हैं, कार्बो हो गया, फैट हो गया, बहुत सारी चीजें और लिखी होती हैं यहां पर। और लास्ट में एक चीज और लिखी हो आप देखोगे यहां पर लिखा होता है ट्रांसफैट। जिसने देखा अच्छी बात है, और बच्चों जिसने ना देखा हो वो जाकर अभी एक पांच रुपए वाला अंकल चिप्स खरीदेगा, ज्यादा पैसे खर्च करने की क्या जरूरत है जब पांच रुपए में दिख सकता है। तो, तो उसमें देखिएगा कि एक लास्ट में लिखा होगा ट्रांसफैट, और ट्रांसफैट वाले सेक्शन में लिखा होगा, जैसे आप देख रहे हो यहां पर पंद्रह तीन बारह, ट्रांसफैट में लिखा होगा जीरो परसेंट। यदि जीरो परसेंट नहीं होगा तो होगा zero point one percent, zero percent होगा या फिर क्या होगा बच्चों जीरो पॉइंट वन परसेंट। तो देखा कि सर यहां तो पंद्रह तीन बारह था, लेकिन यहां पर जीरो परसेंट है। तो यहां पर जीरो परसेंट इसलिए है क्योंकि यहां पर इन लोगों को पता है कि जो ट्रांसफैट है वो कैसा होता है, हानिकारक। और इनका इनडायरेक्टली कहने का जो मतलब होता है वो ये होता है कंपनीज का कि जो तेल हम लोगों ने एक बार इस्तेमाल कर लिया उस तेल को दोबारा इस्तेमाल नहीं करते हैं। और अभी तक आपको ये बात पता नहीं थी कि ट्रांसफैट हानिकारक है, इसीलिए जब आप इन सब चीजों को खरीदते थे तो इसको देखते ही नहीं थे, और उस समय अगर यहां पर जीरो परसेंट की जगह पर दस परसेंट भी लिखा होता तो आप पे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अब बताओ जरा बच्चों कि अब अगर आपको इस तरीके से लिखा हुआ मिलेगा दस परसेंट तो कोई खरीदेगा क्या? नहीं खरीदेगा, क्योंकि उसको पता है कि ट्रांस Fat हमारे लिए कैसा है, हानिकारक है, जो इन सारी डिसीज का कारण बनता है। ठीक है, तो इसीलिए यहां पर ट्रांस Fat वाले सेक्शन में क्या लिखा होता है आपका, जीरो परसेंट या फिर जीरो पॉइंट वन परसेंट लिखा होता है। ठीक है, I hope कि सभी को टॉपिक बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। तो मैं आगे चलता हूं टॉपिक को लेकर और मैं समझाता हूं आपको फैट्स की एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस। एक इंपॉर्टेंट टॉपिक था Fat से रिलेटेड। अब बात करते हैं एडवांटेज और डिसएडवांटेज, यानी कि आपके हानि पर और हानि के साथ साथ उसकी क्या-क्या लाभ होते हैं उन पर बात करते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों टॉपिक को आगे लेकर चलते हैं। मैं आपसे कह रहा था कि हम लोग पढ़ेंगे अब फैट्स के बारे में कुछ और। तो हम सभी जानते हैं कि हमारा जो Fat है उसकी कुछ एडवांटेजेस हैं तो कुछ आपकी डिसएडवांटेजेस भी होती हैं, है ना। कुछ आपके लाभ हैं, एडवांटेजेस हैं, तो डिसएडवांटेजेस यानी कि आपकी हानि भी है। दोनों पर चर्चा करेंगे। वैसे तो बहुत सारी चीजें होती हैं एडवांटेजेस में भी डिसएडवांटेजेस में भी, लेकिन हमें सारी की सारी चीजों को नहीं पढ़ना, हमें सिर्फ उन चीजों पर फोकस करना है जहां से हमारा क्या होगा, आपका क्वेश्चन आता है या जहां से हमारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे। तो मैं सबसे पहले एडवांटेजेस पर डिस्कस करूंगा, फिर डिसएडवांटेजेस आपको बताऊंगा और उसी के साथ में टॉपिक हमारा फिनिश। देखिएगा, देखो बच्चों एडवांटेजेस की अगर बात की जाए तो मैं नंबर वन आपको एडवांटेज बताता हूं। जो हमारी Fat की नंबर वन एडवांटेज है वो क्या है, देखिए सबसे पहले एडवांटेज मैं आपको बताता हूं कि जो Fat होता है ना वो हमारी बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करता है। क्या करता है बच्चों? बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट। Hindi में कह सकते हैं शरीर के ताप का नियंत्रण करता है। सर ठीक है, शरीर के ताप का नियंत्रण करता है, कैसे करता है बात यहां पर आती है ना। तो बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट कैसे करेगा? वैसे तो हमारा क्वेश्चन यहीं से सॉल्व हो गया। अगर आपसे पूछेगा कि बताओ वसा का काम क्या होता है, तो वसा का पहला काम क्या होता है, एडवांटेज क्या होती है, हमारे बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करना, शरीर के ताप का नियंत्रण करना। लेकिन फिर भी अगर डिटेल में अगर आपसे पूछता है कि किस तरीके से करेगा तो वो तरीका सुन लीजिए। देखो हम सभी जानते हैं कि हमारी जो स्किन है बहुत सारी लेयर्स से मिलकर बनी है, बहुत सारी परतों से मिलकर बनी है। तो मैं मान लेता हूं कि हमारी स्किन है और स्किन की ये सबसे अपर मोस्ट लेयर है, मैं आपको पहले ही बता दूं बच्चों, जो स्किन है वो हमारी तीन परतों से मिलकर बनी होती है। क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जो हमारी स्किन होती है, त्वचा जो होती है आपकी, वो कितनी परतों से मिलकर बनी है। तो ध्यान रखिएगा, जो स्किन होती है हमारी, जो त्वचा होती है, वो मिलकर बनती है कितनी परतों से? आपकी तीन परत से मिलकर बनती है। और ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है, सभी ने पढ़ा होगा इस क्वेश्चन को कि बताओ स्किन की, त्वचा की सबसे ऊपर वाली परत को क्या कहते हैं। तो सभी ने पढ़ रखा है कि जो स्किन की सबसे ऊपर वाली परत यानी कि सबसे ऊपर वाली जो लेयर होती है, इसको हम लोग कहते हैं एपिडर्मिस। क्या कहते हैं इसको? एपिडर्मिस कहते हैं। बहुत बार पढ़ा है हम लोगों ने कि इस लेयर को हम लोग कहते हैं एपिडर्मिस। ठीक है, तो जिस तरीके से इसको एपिडर्मिस कहते हैं, तो बची कितनी आपकी? दो लेयर और बची, उन पर भी डिस्कस कर लेते हैं, फिर आगे चलते हैं। तो स्किन की सबसे ऊपर वाली लेयर हमारी हो गई एपिडर्मिस, और एपिडर्मिस के बाद में दो लेयर और होती हैं जिनका नाम मैं बता देता हूं आपको। जो सेकंड लेयर होती है स्किन की वो कहलाती है मीजोडर्मिस। ठीक है, सेकंड लेयर कहलाती है हमारी मीजोडर्मिस, और मीजोडर्मिस के साथ साथ लास्ट वाली कहलाती है आपकी एंडोडर्मिस। देखिए इनके नाम से ही क्लियर हो जाता है कि सबसे पहले आपने देखा लिखा है एपिडर्मिस, तो ध्यान रखना है जो डर्मिस शब्द है वो बार-बार आपका इस्तेमाल हो रहा है, डर्मिस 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 कॉमन शब्द है। तो एक्चुअल में जो डर्मिस शब्द है ये आपका डिनोट करता है किसको? स्किन को, यानी कि त्वचा को। जहां पर भी आपका डर्मिस शब्द आएगा रिलेटेड होगा स्किन, त्वचा से। अब बस ये समझ लेना है कि इन शब्दों का मतलब क्या है। तो देखो जो एपी शब्द है, एपी का मतलब होता है अपर, ऊपरी। जहां पर भी शब्द आता है मीजो, मीजो का मतलब होता है मिडिल, मध्य में। और एंडो का मतलब क्या होता है? इनर, यानी कि अंदर की तरफ। तो जो अपर लेयर है वो एपिडर्मिस है, जो मिडिल लेयर है वो मीजोडर्मिस है, और जो इनर लेयर है वो हमारी क्या कहलाती है आपकी एंडोडर्मिस। तो ये तीन लेयर से मिलकर हमारी स्किन यानी कि त्वचा आपकी बनी होती है। तो मैं आपसे कहता हूं जो हमारी त्वचा, त्वचा होती है, स्किन जो होती है, इस स्किन के नीचे क्या होता है कि आपकी फैट की लेयर प्रेजेंट होती है। क्योंकि यहां पर हम डिस्कस कर रहे हैं फैट की एडवांटेजेस को, तो सीधे सीधे वहीं पर मैं आता हूं। मैं आपसे कहता हूं कि ये तो आपकी स्किन की लेयर्स हो गई, और स्किन की लेयर के नीचे अगर बात मैं आपसे करूं तो स्किन की लेयर के नीचे आपकी प्रेजेंट होती है फैट की लेयर, यानी कि बसा की परत। मैं आपको यह समझा रहा हूं कि जो बसा है हमारा वो किस तरीके से आपके बॉडी को टेम्परेचर रेगुलेट करेगा, बॉडी के टेम्परेचर को कैसे रेगुलेट करेगा, ताप को कैसे नियंत्रित करेगा। तो स्किन की जो लेयर्स होती हैं उनके नीचे प्रेजेंट होती है आपकी फैट यानी कि बसा की परत। और ये जो बसा की परत होती है ना, फैट की लेयर, ये फैट की लेयर का ही काम होता है आपके बॉडी के टेम्परेचर को क्या करना, रेगुलेट करना। तो मैं कह सकता हूं यहां पर कि ये जो फैट की लेयर होती है वो क्या करती है, बॉडी के टेम्परेचर को क्या करती है, रेगुलेट करती है।
और जब बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करती है ना, ये बॉडी के टेम्परेचर को जब रेगुलेट करती है, इसीलिए इसको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम से जाना जाता है। वही क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। इंपॉर्टेंट नाम क्या है कि फैट की लेयर बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करेगी, इस कारण इसको क्या कहते हैं? तो देखो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको हम लोग कहते हैं ब्लैंकेट ऑफ बॉडी। क्या कहते हैं इसको? Blanket of body. और ब्लैंकेट ऑफ बॉडी को हम लोग कह सकते हैं हिंदी में शरीर का कंबल। और यहां से आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि सर्दियों के दिनों में जब आपको ठंड लगती है तो हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं? कंबल का इस्तेमाल करते हैं। और कंबल का विशेष रूप से जो काम होता है वो क्या होता है? हमारे बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करना, जिससे कि जो ठंड आपकी लग रही होती है कंबल उड़ते ही क्या होता है, भाग जाती है। तो इसी तरीके से देखा जाता है कि जिस प्रकार से आपका कंबल जो शरीर आपका इस्तेमाल करते हो आप सर्दियों के दिनों में, जैसे आपका कंबल बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करता है, ऐसे ही जो फैट होता है आपका वो आपके बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करता है। किस तरीके से? आपकी शरीर में यानी कि त्वचा के नीचे परत बनाकर। तो बात समझ में आ गई होगी सभी को कि जो हमारा फैट है उसका सबसे पहला वर्क होता है बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करना। क्लियर? तो फर्स्ट एडवांटेज हो गई बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करेगा। अब फर्स्ट एडवांटेज के बाद में हम बात करते हैं सेकंड एडवांटेज पर। बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन चल रहा है, ध्यान से सुनते रहिएगा बच्चों, सब चीजों को ध्यान से गौर करते रहिएगा। सबसे पहले बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करेगा। दूसरा, दूसरा मैं आपसे कहता हूं कि जितने भी आपके इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं, जितने भी हमारे क्या होते हैं इंटरनल ऑर्गन्स, इंटरनल ऑर्गन्स यानी कि हमारे आंतरिक अंग। और आंतरिक अंगों की अगर बात की जाए तो आप जानते हो सबसे पहले हार्ट हो गया हमारा, आंतरिक अंग में आता है, इंटरनल ऑर्गन्स में आता है। लंग्स हो गए, किडनी हो गई, ये सारे के सारे एग्जाम्पल आपके इंटरनल ऑर्गन्स, आंतरिक अंगों के एग्जाम्पल हैं। तो बच्चों एक बात मुझे बताना कि जितने भी हमारे इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं वो सारे के सारे सेंसिटिव होते हैं या फिर आपके बहुत ज्यादा हार्ड यानी कि कठोर होते हैं। मैं आपसे कहता हूं कि जो हमारे इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं वो आपके सेंसिटिव होंगे या हार्ड होंगे। तो जाहिर सी बात है सभी जानते हैं सर कैसे होंगे, सेंसिटिव होते हैं। चाहे मैं हार्ट की बात करूं बहुत ज्यादा सेंसिटिव होता है, ठीक है, और इतना ज्यादा सेंसिटिव होता है कि जरा सी चोट में या फिर जरा से दर्द में क्या होता है, टूट जाता है, है ना, कहते नहीं दिल टूट गया। चलिए, तो बहुत ज्यादा सेंसिटिव होते हैं हमारे क्या, बॉडी ऑर्गन्स, इंटरनल ऑर्गन्स। तो जितने भी आपके इंटरनल ऑर्गन्स यानी कि सेंसिटिव ऑर्गन्स होते हैं वहां पर भी फैट आपको क्या करता है, उन इंटरनल ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट करता है। कैसे प्रोटेक्ट करता है उस पर फोकस करिएगा। मैं कंसीडर करता हूं कि हमारा हार्ट है, वैसे बेसिकली हार्ट की जो डिजाइन है वो ऐसी नहीं होती है, ठीक है, बहुत ज़्यादा टिपिकल डिजाइन होती है आपकी, उसको भी डिस्कस करूंगा जब मैं आपको हार्ट टॉपिक पढ़ाऊंगा। लेकिन जब भी हार्ट की बात आती है तो हमारे दिमाग में उसकी यही इमेज बनकर आती है, ठीक है, और मेरे ख्याल से कुछ के दिमाग में तो ऐसी भी आती होगी, है ना, कुछ के दिमाग में ऐसी भी आती होगी, ठीक है। तो मैं कंसीडर करता हूं कि हमारे पास में क्या है, हार्ट है।
और हार्ट के बारे में मुझे पता है कि सेंसिटिव ऑर्गन होता है, क्योंकि हमारा क्या है ऐसा इंटरनल ऑर्गन है तो सेंसिटिव होगा। अब देखना यह है सर, जो हमारा हार्ट होता है या जो और इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं, इनको प्रोटेक्ट कौन करता है, कैसे प्रोटेक्ट करता है। तो मैं आपसे कहता हूं, देखो जो हार्ट है, इस हार्ट के चारों तरफ क्या होता है, आपकी फैट की लेयर प्रेजेंट होती है, या ऐसे भी कह सकते हैं फैट अपनी क्या करता है, लेयर बना लेता है। अब आपने देखा कि कभी कभी भी आप गिरते हो तो उस गिरने से क्या हो सकता था कि हमारे हार्ट पर या हमारे इंटरनल ऑर्गन्स पर चोट पहुंच सकती थी, झटका पहुंच सकता था, शॉक पहुंच सकता था। लेकिन अब क्या होगा कि जब इंटरनल ऑर्गन्स के चारों तरफ प्रेजेंट होगी किसकी लेयर, आपकी फैट की लेयर, जब बसा की परत आपकी उपस्थित होगी, तो अब जब भी आपको शॉक लगेगा, झटका लगेगा, आप गिरोगे, शॉक लगेगा, झटका लगेगा, तो जो भी शॉक लगेगा यानी कि जो झटका लगेगा, उस शॉक को एब्जॉर्ब कौन कर लेगा, मुझे बताओ, उस शॉक को एब्जॉर्ब कर लेगा कौन, फैट की लेयर। और जब उस झटके को, शॉक को फैट की लेयर एब्जॉर्ब कर लेगी, अवशोषित कर लेगी, तो मुझे बताओ क्या उसकी जो चोट है, यानी कि जो झटके के जो आपका दर्द या फिर जो भी चोट होती, क्या वो हमारे हार्ट तक पहुंचेगी या कोई भी सेंसिटिव यानी कि कोई भी इंटरनल ऑर्गन तक पहुंचेगी क्या? नहीं। तो मैं सीधे सीधे कह सकता हूं आपको कि जितने भी आपके आंतरिक अंग होते हैं भाई बच्चों, जितने भी आंतरिक अंग होते हैं, इन सभी आंतरिक अंगों के चारों तरफ फैट अपनी क्या बना लेता है, लेयर बना लेता है। और जब फैट की लेयर आपकी चारों तरफ प्रेजेंट होती है तो जब भी कोई शॉक लगेगा तो शॉक को एब्जॉर्ब कर लेने का काम जो होता है वो किसका होता है, फैट की लेयर का। और वो चोट आपके आंतरिक अंगों तक नहीं पहुंच पहुंचती है। और इसी तरीके से हमारे जितने भी आंतरिक अंग होते हैं उन सभी को चोट लगने से बचाता है कौन, आपका फैट। और यही इसकी क्या है, एडवांटेज है। तो पहली एडवांटेज मैंने आपको बताई थी, बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करेगा। दूसरी एडवांटेज मैंने आपको बता दी, सारे के सारे इंटरनल ऑर्गन्स को चोट लगने से बचाएगा, शॉक लगने से बचाएगा। और यहां पर मैंने आपको बताया था कि जब आपके बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करता है, इस कारण इसे कहते हैं ब्लैंकेट ऑफ बॉडी, शरीर का कंबल, क्योंकि टेम्परेचर को रेगुलेट कर रहा है इसीलिए शरीर का कंबल। और यहां पर शॉक लगने से बचा रहा है, यानी कि झटका लगने से बचा रहा है, या फिर झटके को क्या कर रहा है, एब्जॉर्ब कर रहा है। और जब झटके को एब्जॉर्ब कर रहा है तो इसीलिए इसको यहां पर कहते हैं शॉक एब्जॉर्बर। जैसे यहां पर कहते हैं कि क्या कहते हैं यहां पर, ब्लैंकेट ऑफ बॉडी, ऐसे ही यहां पर फैट की लेयर को कहा जाता है शॉक एब्जॉर्बर। बच्चों हिंदी में इसको कह सकते हैं हम झटका निवारक, हिंदी में इसको कहते हैं झटका निवारक। तो ध्यान रखना अगर पूछा जाए कभी कि झटका निवारक किसे कहते हैं, कार्बोहाइड्रेट को, फैट को या प्रोटीन को, तो हमारा आंसर होगा फैट को झटका निवारक कहते हैं। अगर पूछा जाए ब्लैंकेट ऑफ बॉडी किसे कहते हैं, कार्बोहाइड्रेट को, फैट को, प्रोटीन को, तो भी हमारा आंसर क्या होगा कि हम लोग किसको बोलते हैं, आपका फैट को ही ब्लैंकेट ऑफ बॉडी कहा जाता है। तो ये दो जो एडवांटेजेस हैं बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट एडवांटेज हैं किसकी, आपकी फैट की। इसके अलावा इसके अलावा भी कुछ इंपॉर्टेंट एडवांटेजेस हैं जिन पर मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूं। चलिए यहां पर मैं आपको बता देता हूं। दो एडवांटेजेस यहां मैंने आपको बता दी, तीसरी एडवांटेज मैं यहां लिख रहा हूं। स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था जो फैट होता है वो फैट आपको क्या देता है, एनर्जी देता है, या फिर ऐसे कह सकता हूं सबसे हाईएस्ट अमाउंट में एनर्जी देता है, सबसे हाईएस्ट अमाउंट में। और इस चीज को यहां से मैं एक्सप्लेन कर सकता हूं। आपने पढ़ा कार्बोहाइड्रेट, तो आपने कहा कि जो कार्बोहाइड्रेट एनर्जी देते हैं वो कितनी देते हैं, 4.2 किलो कैलोरी पर ग्राम। कार्बोहाइड्रेट कितनी देते हैं, 4.2 किलो कैलोरी पर ग्राम। फिर मैंने फैट का आपको सेक्शन पढ़ाया था और फैट में मैंने आपको बताया था एनर्जी देता है 9.8 किलो कैलोरी पर ग्राम। और इसके आगे मैं आपको प्रोटीन पढ़ाऊंगा, उसके बारे में पहले ही बता देता हूं कि प्रोटीन आपको एनर्जी देता है तकरीबन 3.0 किलो कैलोरी पर ग्राम। अब अगर इन तीनों को देखा जाए तो आप देखो कार्बोहाइड्रेट से आपको एनर्जी मिल रही है 4.2, फैट से मिल रही है 9.8 और प्रोटीन से मिल रही है 3.0। तो सबसे ज्यादा हाईएस्ट अमाउंट में एनर्जी कौन देता है? सबसे ज्यादा हाईएस्ट अमाउंट में एनर्जी देता है कौन? आपका फैट। और यही इसकी क्या है, एडवांटेज है। तो पहली एडवांटेज टेम्परेचर को रेगुलेट कर रहा है, दूसरा इंटरनल ऑर्गन्स को क्या कर रहा है, प्रोटेक्ट कर रहा है, यानी कि चोट लगने से बचाता है। और तीसरा क्या है कि सबसे हाईएस्ट अमाउंट में क्या देता है बच्चों, एनर्जी देता है। और यहां मैं मेंशन कर देता हूं कि हाईएस्ट अमाउंट में एनर्जी कितनी देता है, 9.8 किलो कैलोरी पर ग्राम। तो ये तीन एडवांटेजेस के बाद मैं एक और एडवांटेज बताता हूं आपको, चौथी एडवांटेज, ठीक है। और चौथी एडवांटेज बताता क्या हूं मैं, आप ही से पूछता हूं। मान लो आपके घर में दो सब्जियां बनी है, एक आपके घर में बना है हांडी पनीर, ठीक है, मान लेते हैं हांडी पनीर बना है आपके घर पे, और हांडी पनीर के साथ साथ मैं मान लेता हूं आपके घर में बनी है मूंग की दाल, ठीक है, मान लेते हैं। अब कुछ ऐसे भी होंगे जिनका हांडी पनीर का नाम सुनते ही मुंह में क्या आ गया होगा, पानी। खैर बच्चों, हांडी पनीर बना है आपके घर में और मूंग की दाल बनी है। अगर मैं आपसे सिंपली इतना पूछूं कि दोनों में से कौन सी चीज ज्यादा टेस्टी होगी, तो ऑब्वियसली सभी लोग कहेंगे सर जो हांडी पनीर है वो ज्यादा टेस्टी होगा। और डिपेंड करता है बनाया भी किसने है, हो सकता है कि मूंग की दाल ज्यादा टेस्टी हो क्योंकि हांडी पनीर जिसने बनाया उसको ऐसी तैसी कर दी हो, फिर ऐसा भी हो सकता है। लेकिन बेसिकली जो टेस्टी लग रहा है जिसके नाम से ही, वो कौन है आपका, हांडी पनीर ज्यादा टेस्टी होगा, क्योंकि हमें पता है कि इसमें हम लोग क्या डालते हैं, चीज वगैरह डालते हैं इसमें, जिससे टेस्ट आपका बढ़ जाता है।
तो आपने देखा कि सर जो हमारा हांडी पनीर है ना, इसमें हमने बहुत सारा घी या फिर चीज वगैरह इसमें हम लोगों ने डाल रखा है। और जो चीज आपने डाल रखा है, जरा बता दो मुझे छोटी सी बात, जो चीज है वो किसका एग्जाम्पल है, फैट का या कार्बोहाइड्रेट का? तो आप कहेंगे सर जो चीज होता है वो तो आपका क्या होता है, फैट होता है। अब मुझे इतना बताना कि फैट दोनों में से किस में ज्यादा, हांडी पनीर में या मूंग की दाल में? आप सभी जानते हो कि मूंग की दाल किसके लिए दी जाती है, जो पेशेंट होते हैं उनको मूंग की दाल दी जाती है। तो आपने देखा कि मूंग की दाल जब पेशेंट को दी जाती है तो जाहिर सी बात है उसमें ज्यादा फैट तो दिया नहीं जाएगा। तो यहां पर फैट की जो मात्रा है वो हांडी पनीर में ज्यादा है, और जब हांडी पनीर में फैट की मात्रा ज्यादा है इसीलिए वो कैसा है, ज्यादा टेस्टी है। तो मैं ऐसे भी कह सकता हूं कि जिसमें ज्यादा फैट होगा वो चीज ज्यादा टेस्टी होगी। तो हमारे फूड को, हमारा जो भोजन होता है उसको स्वाद प्रदान करने का भी जो काम होता है वो किसका होता है, फैट का ही होता है, स्वाद प्रदान करने का काम। तो जैसे सबसे पहला कार्य था टेम्परेचर को रेगुलेट करना, ताप को नियंत्रित करना। दूसरा काम था आंतरिक अंगों को चोट लगने से बचाना, इंटरनल ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट करना। तीसरा काम था हाईएस्ट अमाउंट में एनर्जी देना। उसी तरीके से चौथा जो काम है, फोर्थ नंबर का जो काम है, वो फोर्थ नंबर का जो इसका एडवांटेज है वो ये है कि सर जितना भी हमारा फूड होता है उस फूड को जो टेस्ट प्रोवाइड कराता है, भोजन को जो स्वाद प्रदान कराता है, वो स्वाद कौन प्रदान कराता है बच्चों? वो स्वाद प्रदान करने का काम किसका होता है, फैट्स का। मसाले तो कराते ही कराते हैं, लेकिन फैट का भी काम होता है टेस्ट प्रोवाइड करना, किसको, हमारे फूड को। तो ये चार एडवांटेजेस है, मैं फटाफट आपको रिवाइज कराता हूं, फिर डिसएडवांटेजेस पर बात करूंगा। देख लो, मैंने बताया फैट, एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस। पहली एडवांटेज, टेम्परेचर रेगुलेट करेगा। कैसे करेगा? हमारी स्किन है, स्किन की तीन लेयर है, टोटल तीन लेयर से मिलकर बनती है स्किन। नंबर वन ऊपर वाली एपिडर्मिस, मिडिल वाली मीजोडर्मिस, सबसे अंदर वाली एंडोडर्मिस। और इसी के नीचे फैट क्या करता है, अपनी लेयर बना लेता है। ये फैट की लेयर है बच्चों। और फैट की जो लेयर होती है उसका काम होता है बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करना। और जब फैट आपकी बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करता है, इसी कारण यहां पर इसको बोला जाता है ब्लैंकेट ऑफ बॉडी, यानी कि शरीर का कंबल। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार बना रहा हूं यहां पर, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ब्लैंकेट ऑफ बॉडी किसको बोलते हैं, फैट को कहते हैं। वहीं पर दूसरा अगर एडवांटेज की बात की जाए तो जितने भी आंतरिक अंग हैं उनको प्रोटेक्ट करने का जो काम होता है वो भी किसका होता है, फैट का। कैसे प्रोटेक्ट करता है देख लो, जितने भी आंतरिक अंग हैं, एग्जाम्पल मैंने हार्ट का लिया है, उनके चारों तरफ फैट अपनी लेयर बना लेता है। और फिर जब भी आप गिरते हो तो गिरने से जो शॉक लगता है वो आपके आंतरिक अंगों तक ना पहुंचकर वो अवशोषित हो जाता है फैट की लेयर के द्वारा। और जब फैट इसको लेयर को, फैट की जो लेयर है वो जब इसको एब्जॉर्ब कर लेती है और आपके आंतरिक अंगों को प्रोटेक्ट कर देती है, इसी कारण यहां पर इसको कहते हैं फैट की लेयर को शॉक एब्जॉर्बर। जैसे यहां पर बोलते हैं ब्लैंकेट ऑफ बॉडी, ऐसे यहां पर बोलते हैं शॉक एब्जॉर्बर, झटका निवारक। ठीक है, तीसरा मैंने आपको बताया एनर्जी देता है हाईएस्ट अमाउंट में, कितनी देता है? 9.8 किलो कैलोरी पर ग्राम। और चौथा आपको पता है कि टेस्ट प्रोवाइड करने का भी काम किसका होता है? हमारे फैट का। तो ये कुछ एडवांटेजेस थी बच्चों। अब एडवांटेजेस के बाद में हम डिस्कस करेंगे किसको? डिसएडवांटेजेस को। तो एडवांटेजेस का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं डिसएडवांटेजेस को डिस्कस करता हूं। चलिए करते हैं फटाफट। आओ फिर बच्चों, अब देखते हैं एडवांटेजेस के बाद में डिसएडवांटेजेस को। ठीक है, देखिए एडवांटेजेस सारी पढ़ी ली हम लोगों ने फैट्स की, डिसएडवांटेजेस और देख लेते हैं। वैसे अगर डिसएडवांटेजेस की बात की जाए तो बहुत सारी डिसएडवांटेजेस हो सकती हैं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है ना हमारी, हमें वही पढ़नी है जहां से हमारा क्वेश्चन बनता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखो, बहुत छोटी सी बात से आपको समझाने की कोशिश करता हूं मैं यहां पर। मैंने कहा जो कार्बोहाइड्रेट्स है हमारा, उससे आपको एनर्जी मिल रही है 4.2 किलो कैलोरी पर ग्राम, और फैट से मिल रही है 9.8, प्रोटीन से मिल रही है 3.0 किलो कैलोरी पर ग्राम। अब अगर मैं आपसे पूछूं बच्चों कि बताओ, ठीक है, कि तीनों में से एनर्जी कौन ज्यादा देता है, तो आप कहेंगे सर सबसे ज्यादा एनर्जी देता है फैट्स, क्योंकि पीछे आपने पढ़ाया भी था एडवांटेज में हाईएस्ट अमाउंट में एनर्जी देता है। अब हाईएस्ट अमाउंट में एनर्जी दे रहा है आपका फैट, फिर अगर मैं आपसे पूछूंगा ठीक है सबसे हाईएस्ट अमाउंट में एनर्जी फैट आपको दे रहा है, और बच्चों बताओ कि सबसे हाईएस्ट अमाउंट में खाना क्या चाहिए, अब आप थोड़ा सा सोचेंगे, और इतना तो मुझे पता है ये आपका आंसर नहीं होगा कि फैट खाना चाहिए, है ना, फैट तो नहीं खाना चाहिए, क्योंकि सभी जानते हैं कि फैट हमारे लिए हानिकारक बहुत ज्यादा होता है, उसकी क्या क्या हानियां होती है वो भी मैं डिस्कस करूंगा आपके साथ में। तो आप कहेंगे सर ज्यादा से ज्यादा हम लोगों ने क्या खाना चाहिए, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट ये चीजें लेनी चाहिए, फैट्स ज्यादा नहीं लेना चाहिए, क्योंकि हम लोगों ने सुन रखा है कि तेल और घी अगर हम लोग ज्यादा खाते हैं तो उससे बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाती है हम लोगों को, डाइजेशन की प्रॉब्लम, ठीक है, हार्ट रिलेटेड डिजीज, बहुत सारी दिक्कतें हमें हो जाती हैं किससे, आपका फैट ज्यादा खाने पीने से, है ना। तो यहां से एक चीज तो क्लियर हो गई कि फैट आपको एनर्जी तो बहुत ज्यादा अमाउंट में देता है इन दोनों के मुकाबले, लेकिन फैट हमें ज्यादा नहीं खाना चाहिए। तो फैट क्यों नहीं खाना चाहिए वो चीज समझो डिसएडवांटेजेस में। देखो क्यों नहीं खाना चाहिए, मैंने आपसे कहा जो हमारा फैट है, ठीक है, इस फैट को हम लोगों ने क्या किया, खाया। अब फैट को खाने के बाद में देखा जाता है कि सर जो फैट होता है इसका हमारी बॉडी में कोई भी प्रॉपर डाइजेशन मेथड नहीं है। प्रॉपर डाइजेशन मेथड कहने का मतलब समझिए मेरा, मैं क्या कहना चाह रहा हूं आपसे। जैसे हम लोग कार्बोहाइड्रेट खाते हैं, कार्बोहाइड्रेट आपका आसानी से डाइजेस्ट हो जाता है, प्रोटीन हमारी आसानी से डाइजेस्ट हो जाती है, लेकिन जो फैट होता है डाइजेस्ट तो होता है बच्चों, लेकिन प्रॉपर डाइजेशन मेथड इसका नहीं है। मतलब आसानी से डाइजेस्ट नहीं होता है, डाइजेस्ट तो होगा, आसानी से नहीं होगा। जितनी आसानी से कार्बोहाइड्रेट हो जाएगा, प्रोटीन हो जाएगी, उतनी आसानी से फैट आपका डाइजेस्ट नहीं होता है।
और जब फैट आपका आसानी से बॉडी में डाइजेस्ट नहीं होगा तो जाहिर सी बात है जो चीज डाइजेस्ट नहीं होगी बच्चों क्या होगी, स्टोर होगी। तो जो फैट होता है वो हमारी बॉडी में आसानी से डाइजेस्ट ना होकर बच्चों स्टोर यानी कि एकत्रित होना शुरू हो जाता है। फिर क्वेश्चन यहीं से बनता है, सर आपने कहा कि फैट हमारी बॉडी में आसानी से डाइजेस्ट नहीं हो रहा है, स्टोर हो रहा है। स्टोर कहाँ होता है सर ये बताइए। तो मैंने कहा देखो बच्चों बहुत ही आसान है, कई बार पूछा गया, गया क्वेश्चन आपका कि फैट आपकी बॉडी में कहाँ स्टोर होता है, तो आपका आंसर हो जाएगा सर फैट स्टोर होता है लिवर, यकृत पर जाकर स्टोर होता है। लेकिन सर हम लोगों ने जब एग्जाम दिया था ना तो उसमें लिवर ऑप्शन में ही नहीं था, ऑप्शन में कुछ और दे रखा था और वो हमें याद नहीं है। तो मैंने कहा ठीक है, तो मैं आपको एक चीज और बता देता हूं कि हो सकता है कि इसका दूसरा वाला नाम आपको दे रखा हो। दूसरा वाला नाम का मतलब क्या है, आपको पता है कि फैट हमारी बॉडी में आसानी से डाइजेस्ट नहीं हो रहा है और आसानी से डाइजेस्ट ना होने के कारण हो रहा है स्टोर, कहां पर, लिवर पर। लेकिन लिवर के अंदर की अगर बात की जाए तो लिवर के अंदर आपके एक स्पेशल टाइप के टिश्यूज पाए जाते हैं, टिश्यू मतलब ऊतक पाए जाते हैं, और उन टिश्यू को हम लोग कहते हैं एडिपोज टिश्यू। क्या बोलते हैं बच्चों, एडिपोज टिश्यू। ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं एडिपोज टिश्यू यानी कि ऊतक। लिवर के अंदर आपके स्पेशल टाइप के टिश्यूज पाए जाते हैं जिनको एडिपोज टिश्यू, एडिपोज ऊतक, या फिर एडिपोज की जगह मैं शब्द इस्तेमाल कर सकता हूं बसीय ऊतक। ठीक है, बसीय ऊतक या एडिपोज ऊतक, ये हमारे पाए जाते हैं किसके अंदर, आपके लिवर के अंदर। तो हो सकता है कि जब आपको ऑप्शन में दे रखा हो लिवर, अगर ना दे रखा हो तो लिवर की जगह आपको दे रखा होगा कौन, आपका एडिपोज। ठीक है, और फैट आपका इन्हीं दोनों जगह पर आपका एकत्रित होता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि फैट आपका बॉडी में कहां स्टोर होता है, तो आप कहेंगे लिवर, अगर एडिपोज नहीं है तो। और यदि ये दोनों ऑप्शन में दे रखे हैं तो सबसे पहले आप प्रेफरेंस देंगे किसको, एडिपोज टिश्यू को। कारण ये है क्योंकि लिवर के अंदर प्रेजेंट होते हैं एडिपोज टिश्यू, ना कि एडिपोज टिश्यू के अंदर आपका लिवर होता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा फैट स्टोर होता है कहां पर, एडिपोज टिश्यू बसीय ऊतक पर। और यदि आपका बसीय ऊतक एडिपोज टिश्यू नहीं दे रखा है तो आपका आंसर होगा लिवर। तो बेसिकली अगर ओवरऑल देखा जाए तो फैट बॉडी में डाइजेस्ट नहीं हो रहा है प्रॉपरली, स्टोर हो रहा है लिवर पर, लिवर पर भी कहां, एडिपोज टिश्यू पर। और जब ये एडिपोज टिश्यू पर बच्चों स्टोर होता है जाकर, तो कारण बनता है किसका, ओबेसिटी का, यानी कि मोटापे का कारण बनता है। और यदि एक बार मोटापा आपकी बॉडी में आने लगा तो मोटापे से बहुत सारी क्या होती है हमारी बीमारियां, यानी कि जितने भी आपके रोग होते हैं वो सारे के सारे यहीं से स्टार्ट होना शुरू होते हैं। तो आपने देखा सर पहली जो डिसएडवांटेज है हमारी वो ये है कि फैट आपकी बॉडी में आसानी से स्टोर, आसानी से डाइजेस्ट नहीं हो रहा है, और स्टोर होने के कारण क्या बन रहा है, ओबेसिटी यानी कि मोटापा बढ़ रहा है, और मोटापे से बहुत सारे क्या हो रहे हैं आपको रोग। तो ये पहली डिसएडवांटेजेस थी। अब बात करते हैं इसकी एक और दूसरी डिसएडवांटेज पर, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, देखो दूसरी डिसएडवांटेज की अगर बात की जाए तो मैं यहां पर एक शब्द लिख रहा हूं, सभी ने सुन रखा होगा ये, एक शब्द है कोलेस्ट्रॉल, है ना, कोलेस्ट्रॉल। आपने सुना होगा कोलेस्ट्रॉल का कई बार हमारे एड भी आता है टीवी पर। जब भी हम टीवी पर एड देख रहे होते हैं तो आपका आता है इस तरीके से कि कोलेस्ट्रॉल जो होता है वो हमारे कहाँ पर इकट्ठा होता है, हार्ट पर इकट्ठा होता है। आपने किस तरीके से एड देखा होगा, एक लेडी होती है, ठीक है, वो अपना पहले खाना बनाती है तेल वेल में, तो उसका पति खाता नहीं है, तो वो क्या करती है, मार्केट से एक ऐसा तेल लेकर आती है जो कोलेस्ट्रॉल फ्री है, फिर खूब पूड़ी पराठे बनते हैं और खूब दावत दावत होती है, है ना। तो वो कौन सा तेल होता है, कुछ इस तरीके से एडवांटेज, एडवर्टाइजमेंट आता है आपका कि कोलेस्ट्रॉल हार्ट अटैक का कारण बनता है, इसलिए इस्तेमाल करें सफोला गोल्ड ऑयल, है ना, ऐसे ऐड आता है, सभी ने देखा होगा। अब बात यह आती है कि सर इस कोलेस्ट्रॉल का यहां पर क्या लेना देना है, आपकी एडवांटेजेस से, फैट से क्या लेना देना है, वो समझना है। तो देखो एक शब्द और भी होता है लिपिड। चाहे मैं लिपिड कहूं, चाहे मैं कोलेस्ट्रॉल कहूं, चाहे मैं कहूं फैट, ठीक है, सारी बातें एक ही होती हैं। या ऐसे कह सकता हूं कि लिपिड भी एक प्रकार से फैट की फॉर्म होती है और कोलेस्ट्रॉल भी एक प्रकार से फैट की फॉर्म होती है। डिफरेंस सिर्फ इतना है कि फैट एडवांटेजेस भी होती है, डिसएडवांटेजेस भी होती हैं, लेकिन कोलेस्ट्रॉल जो होता है बेसिकली ये हमारे लिए ज्यादातर नुकसान ही पहुंचाता है। अब कैसे नुकसान पहुंचाता है वो सीधे सीधे सुनिए। आपने देखा कि सर जो फैट है वो डिपॉजिट हो रहा है लिवर पर, ओबेसिटी का कारण बनता है, और जो कोलेस्ट्रॉल होता है ये जाकर इकट्ठा होता है हार्ट पर। जैसा कि आप लोग देखते हो ना एड में कि कोलेस्ट्रॉल से हार्ट अटैक होता है। क्यों होता है? क्योंकि कोलेस्ट्रॉल आपका हार्ट पर डिपॉजिट हो रहा है, और जब ये हार्ट पर डिपॉजिट होता है तो कारण बनता है किसका? हार्ट अटैक का। अब समझना सिर्फ इतना है कि यहां से एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट आता है कि सर लिवर पर तो एडिपोज टिश्यू थे, एडिपोज टिश्यू पर लिवर के अंदर, अब हार्ट पर ऐसी कौन सी जगह होती है जहां पर आपका कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट होता है, वो साइट पूछी जाती है। तो बच्चों ध्यान रखना, हार्ट में जो हमारे प्योर ब्लड को कैरी करती है एक ट्यूब, ठीक है, उसका नाम होता है coronary artery. Coronary artery, Hindi में इसको कहा जाता है कोरोनरी धमनी। ये तो आप सभी को पता है कि जितनी भी धमनी होती हैं इनमें शुद्ध रक्त बहता है, यानी कि आर्टरीज में। और एक शब्द और होता है वीन, यानी कि शिरा। जितनी भी आपकी शिराएं होती हैं इनमें कैसा होता है? इंप्योर ब्लड होता है। कुछ अपवाद होते हैं, उनको मैं आगे डिस्कस करूंगा। जो धमनी होती है इनमें प्योर ब्लड होता है, शिराओं में आपका अशुद्ध रक्त होता है। मैं आपसे कह रहा हूं कि हमारे प्योर ब्लड को जो कैरी करती है, हार्ट के अंदर जो लेकर जाती है, वो हमारा कौन सी आर्टरी होती है? आपकी कोरोनरी आर्टरी, कोरोनरी धमनी। मैं मान लेता हूं ये हमारी कोरोनरी धमनी है जो आपके ब्लड को आसानी से लेकर जा रही है। अब होता क्या है बच्चों कि जिस प्रकार से लिवर पर एडिपोज टिश्यू पर आपका फैट जाकर डिपॉजिट हो रहा था, इसी तरीके से जो हमारा कोलेस्ट्रॉल होता है ये डिपॉजिट होने लगता है जाकर कोरोनरी आर्टरी में, और कोरोनरी आर्टरी के जरिए ही हमारा जो ब्लड है वो पहुंच रहा था कहां तक, हार्ट तक। तभी हमारा हार्ट पंप कर रहा था, आसानी से कार्य कर रहा था। तो हुआ क्या कि कोरोनरी आर्टरी जो प्योर ब्लड को हार्ट तक लेकर जा रही थी, वहां पर कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट होना शुरू हो गया। और जब तक ये कोलेस्ट्रॉल का लेवल डाउन रहता है तब तक तो कोई ऐसी दिक्कत नहीं होती है, पता ही नहीं चलता है आपको। लेकिन अगर इस कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ जाए तो बच्चों होता क्या है कि ये जो आर्टरी है ये ब्लॉक हो जाती है। और जब ये मुझे बताना बच्चों, जब ये आर्टरी ब्लॉक हो जाएगी तो क्या ब्लड यहां से फ्लो कर पाएगा? और जब ब्लड फ्लो नहीं कर पाएगा तो हमें पता है कि ब्लड के ही जरिए जाती है ऑक्सीजन, क्या ऑक्सीजन हार्ट तक पहुंचेगी? और जब ऑक्सीजन हार्ट तक नहीं पहुंचेगी तो जो हार्ट हमारा पंप कर रहा था ना, जो मसल्स आपकी वर्क कर रही थी ना, वो काम करना यहां पर क्या कर देंगी, बंद। और जब आपका ऑक्सीजन नहीं पहुंचती है तो हार्ट तक जब ब्लड नहीं पहुंचता है, ऑक्सीजन नहीं पहुंचती है, तो हार्ट हमारा काम करना बंद कर देता है। और बच्चों इसी को कहते हैं हार्ट अटैक। तो आपने देखा कोलेस्ट्रॉल के कारण हार्ट अटैक होता है, और हमारी बॉडी में फैट डिपोजिशन यानी कि लिवर पर जब फैट डिपॉजिट होता है तो उसके कारण ओबेसिटी और बहुत सारे क्या होते हैं, रोग। तो ओवरऑल ये हमारी क्या थी आपकी डिसएडवांटेजेस किससे रिलेटेड आपके फैट से। एक बार दोबारा मैं रिपीट कर देता हूं सारी बातों को, और यहां पर इस टॉपिक को हम लोग करते हैं खत्म। मैंने कहा फैट, एडवांटेज, डिसएडवांटेज। एडवांटेज मैंने आपको चार बताई थी। सबसे पहले टेम्परेचर को रेगुलेट करेगा, दूसरा दूसरा मैंने आपको बताया था कि हमारे इंटरनल ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट करेगा, तीसरा मैंने आपको बताया था सबसे हाईएस्ट अमाउंट में एनर्जी देगा, और चौथा मैंने आपको बताया था हमारे फूड को टेस्ट प्रोवाइड करेगा। ये चार मैंने एडवांटेजेस बताई थी। डिसएडवांटेजेस आपके सामने है कि जो फैट होता है इसका हमारी बॉडी में प्रॉपर डाइजेशन मेथड नहीं है, डाइजेस्ट होता है लेकिन आसानी से नहीं होता है। और जब आसानी से डाइजेस्ट नहीं होगा तो क्या होगा, स्टोर होगा बॉडी में, कहां पर, लिवर पर। और लिवर पर भी कहां, लिवर के अंदर एडिपोज टिश्यूज पर। और जब एडिपोज टिश्यू पर इकट्ठा होगा तो कारण बनेगा ओबेसिटी, मोटापे का। और मोटापे के से हमारे बहुत सारे क्या उत्पन्न होते हैं, आपके बहुत सारे रोग उत्पन्न होते हैं। तो पहली एडवांट-, डिसएडवांटेज ये थी। दूसरी डिसएडवांटेज मैंने आपको बताया कि फैट की एक फॉर्म होती है जिसको हम कहते हैं कोलेस्ट्रॉल। तो जिस प्रकार से फैट आपका एडिपोज टिश्यू पर यानी कि लिवर पर डिपॉजिट हो रहा था, ऐसी कोलेस्ट्रॉल आपका डिपॉजिट होता है हार्ट पर। अब हार्ट पर कहां होता है, तो हार्ट पर एक आपकी आर्टरी होती है जो प्योर ब्लड को कैरी करती है, कोरोनरी आर्टरी। उस कोरोनरी आर्टरी पर जब ये कोलेस्ट्रॉल जाकर डिपॉजिट होता है तो डिपोजिशन ऑफ कोलेस्ट्रॉल के कारण ये आपकी ब्लॉक हो जाती है, और जिसके कारण आपके हार्ट तक ब्लड नहीं पहुंच पाता। और जब ब्लड नहीं पहुंच पाता तो वहीं पर क्या होता है, आपको हार्ट अटैक हो जाता है। तो देखा जाता है कि सर जो हार्ट अटैक है और हार्ट अटैक के साथ साथ बहुत सारे रोगों का जो कारण होता है वो हमारा कौन होता है, आपका फैट। तो इसी के साथ साथ एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस दोनों हमारी क्या हो जाती है, खत्म हो जाती है। ठीक बच्चों, इस पूरे लेक्चर में मैंने आपको न्यूट्रिशन का, पोषण का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस किया था आपके साथ में, फैट्स का।
अब मैं आपको बता दूं कि यदि यहां से आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा किसी भी एग्जाम में तो इससे ज्यादा नहीं पूछा जाता है। सारे क्वेश्चंस के जो सब, आपके सवालों के जो जवाब हैं वो सारे के सारे इस वीडियो में हैं। इसलिए मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो समझ में, आ, समझ में भी आई होगी, पसंद भी आई होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसी तरीके से सपोर्ट करते रहिए, जिससे कि हम एक अच्छे कंटेंट के साथ में आपको अच्छे से अच्छा पढ़ाते रहें। चलिए, thank you class, next class में मिलते हैं। जय हिंद।